पूर्गा चिलाता है तो सुबा होती है बिल्ली चिलाती है तो अशुब होता है लेकिन जब यह सुरिया अपने उंगलियां बजाता है तो सामने जो भी खड़ा है उसका नसीब हमेशा हमेशा के लिए खराब हो जाता है उड़ा तो इसे बोस गेट इंसाइड अब मैं बार क्यों करा हूँ अब तो पूरी सटक गई है मेरी एए काटों काटों कि ऑ़ढ़ा है वारों सच होँ करें तो करें सुरी भाई लेकर जाए बॉस ऐसे ले जाए या ऐसे ले जाए या फिर ऐसे ले जाए यह मुझे कोई दिख्कत नहीं है सुरी बॉस वह उठेगा है नहीं यह डाउट है आराम से सूचुका है थैंक्स की जरूत नहीं है अरे पॉपरे मेरी ट्रेन निकल रही है एनिवेज बाई ए उठो आखे खोल कर देखो उठो सुन रहे हो ना देखो मुझे तुम पूछ रहे थे ना मेरा प्रेमी कौन है प्रेमी कौन है तो गौर से देखो यह है मेरा प्रेमी हाँ मैं इसे ही प्यार करती हूँ कौन है यह लड़की क्यों इसे अपना लवर कह रही है इन दोनों के बीच में कौन सी लव स्टोरी है यह आपको मिलेंगे हलो कल मेरी शादी होने वाली है अगर कल आकर तुम मुझे यहां से नहीं ले गए तो मैं अपने आपको कर लूँगी लाइफ लॉंग ऐसे ही लव को मेंटेन करना कल तुम्हारा आशिका जाएगा हलो अरी टाइम हो गया यह अब देखाई क्यों नहीं शायद वो दुलहन के जैसे कपड़े पहन रही होगी कि रिंग तो जा रही है पर कॉल रिसीव नहीं कर रही है उसका इंडिजार करोगी तो शादी क्या सुहाग राद भी मिस्स कर दोगी कि देखो वो आ रही है कि लगता है बहुत लेट हो गई ना यह अमारे लिए कोई नया थो रही है अग्यूवं पर रहे हैं हमारे बैश में से ना तुम्हारी शादी पहले होने होनी चाहिए थी नौ वस्ट मैं किसी ऐसे वैसे के लिए कमेट नहीं होने वाली मेरी अपनी जोने नवहीं कन्डिशन्स हैं ड्रीम्स हैं फीलिंस हैं वह तो सब की होती हैं ओप मेरे बस बजरंग बली मैं जिस से चाहदी करूंगी उसे इनके भगवान जी जैसा होना चाहिए मतलब श्री राम जी जैसा ऑट-थ कि उसके बारे में सारी इंफरमेशन कलेक्ट लिए भाई वो देख़़े में फिल्मी हीरो लगता है वाई लेकिन है वो विलेंड और उसे हिंसा के बारे में कुछ भी बता ना हो आहिंसा का पालन करने वाला हुँ उससे ऐसा होना चाहिए जिसे बच्चे बहुत ज्यादा पसंद करें suhger आया भागो भागो उसे ऐसा होना चाहिए जिसकी हर कोई इज़द करता हो हुम् हेई जलो पकड़ो उसे अबेरा गोस्त बुलेट की तरह है जो एक बड़ बंदूग से निकल जाता है तो सीधा निशाने पर जाके लगता है और तुम लोग यहां उसे नीचे नहीं रहता है तौप पर रहता है पर चाहिए तू नीचे रहा मिडल में रहा टॉप पे रहा है अब देखते हैं तुझे कान बचाता है यह बेवकुफ हमेशा मैं टॉप पर ही रहना पसंद करता हूं इसलिए नहीं कि लोग मुझे देख सके बल्के इसलिए ताकि मैं लोगों को देख सकूं बलाओ ! तुझी के लिगा मैं डर के भाग जाऊंगा यूँ फूल मैं तुझे बगा के यहां तक लेकर आया हूं थाकि तुझे यहां लॉग कर सेकूं एक बाद चारू तरफ देख ले अब देख्था हूं तुझ कैसे डालोग मारता है अटेक्ट लोगों ने मारा तो मास होगा थोड़े लोगोंने मारत बेस वाद अर तुम लोगोंने मारा कमेडी जैसा होगा लेकिन अगर मैं मारू सो हमेश्वा मस्त ही होगा अझा औरश लोओब लोओए लोओद है अुजुट लोग्धिञ साइ़ लोगार लोगभार लोगँ लोगण अरे यार पूलीस वाले भी आ गए अरे अब क्या होगा क्या हो रहा है यहां पर होने वाले हनुमान जहिंति के शो के लिए यहां प्रैक्टिस कर रहा था साब जी आपको आता देख सब लोग डर से भाग गए है चलो दे दो मेरे बीवी ने तुम्हें यह स्वीट बॉक्स देने के लिए कहा है अरे यह क्या है हमने सोचा एसाइव से अरेस्ट करेंगा लेकिन वो तो इसे बैकेट दे रहा है एक रुप्या खर्च किया बगर बेटी की शादी की अमेले का बेटा इसका दामाद बना तो इसे क्यों आर अरे अंकल इतना ही नहीं इस एरिया के डॉक्टर्स लॉयर्स एंजिनियर्स ओनर स्टूडेंट चोटे से लिकर बड़े तक सब इसके बहुत बड़े फैन है है हैं सिर्फ एक रिलेटिविटी इस पॉंट पॉंट अरफ दिन बर सोता रहेगा पता नहीं कर दो अब यह जल्दी खाना शुरू कर दिया कालो क्यों एसी बाते कर रहे हैं आप खाते बगार नजर लगा रहा हूं अरे यह मारे ते चार लोगों के आखे निकर जाएंगी यह आपको नहीं पता है मेरे कॉलेज में मेरे क्लास्रूम में मेरे स्टुडेंट्स पर हाथ उठाया है शुकर की जी आपको नहीं मारा उस दिन से पूछ रहा हूं मूं ही नहीं खोलता है पहले उसे पूछ कर बताओ तो और चलने वाली लड़कियों को धंकी देकर इसे चोड़ दिया यह मैरेज़ ब्रूकर बन जाएगा देखो कल अगर मेरी बेटी यह कहती कि वो किसी से लव करती है तुसकी शादी चर्च में करवा देगा अब तुम यहां से जाब बैटी इसमें मेरी कोई गलती नहीं थी उन दोनों ने खुद ही डिसाइड किया मैं तो अपने हाथ बांद कर खड़ा था मंगल सूत्र बांधने तक चुप था लेकिन मंगल सूत्र बांधने के बाद अरे-अरे आप वित्र हो गया वह मुह खोलकर ऐसे चिलाने लग गया और मेरे प बड़ा लड़का डॉक्टर बनकर मुंबई में सेटल हो गया है उन दोनों को देखकर मुझे गर्व होता है मगर सर बेरोजगार बैठे हैं कौन लड़की ने से शादी करेगी एक बात मैं साब साब बता देता हूं कान खोल कर सुन लिजे निर्मला देवी जी आपके इस जनम में तो शादी नहीं होने वाली है अधिया थोड़ा और खाले लेना अरे सुन तो बेटा आपने सच में गलती की है बेचारे उस लड़की के माता पिता उस लड़की के बारे में उसके खांदान के बारे में आपने कुछ तो सोचा होता हूं तो वह दोनों कितना बस शादी से पहले अपने माबाप को मनवाएंगे या फिर शादी के बाद मनाएंगे यह उन लोगों का फैसला है मगर लवर्स को हमेशा एक साथ रहना चाहिए उन्हें अलग नहीं होना चाहिए बस यही तो है मैरा कॉंसेप्ट आपके इस कॉंसेप्ट की वज़े से पता नहीं वो लोग क्या कहेंगे बचपन में हाथ में लिखवा लिया है तिससे कुछ भी नहीं होगा उसके लिए कोशिश करनी पड़ेगी सुबह सुबह जब मैं जोगिंग करने के लिए जाता हूं तो लोग पूछते हैं कब आपका बेटा देश की सेवा करने जा रहा ह तो बचाई यह क्या कहूं से आप इक भी रुपिया खर्टा मत कीजिए अब देखने के लिए मैं हूं आप सेलक्शन प्रोसिजर एंट कीजिए अब मेरी इज़ाद बचाई यह जाये सब टोर चाहिए यह सब क्याइए यह सब आइए जाये स्टेप वाकिंग इसन तो यहां बाहर क्यों बैठा है बेठा अंदर अना चाहिए था ना जब मेरे पास मेरा ये भगवान है तो मुझे उस भगवान की क्या जरू हो तिल जो लिया तुने मेरा शोना बेठा कर्चिक लिए ऐसा चाहिए क्या नहीं माँ क्यों हो तेरे चेहरे पर बारा बज़े हैं हां रोज तुम्हारे पती से गाली खाकर हसता ही रहूंगा आज पापा कह रहे थी कि मुझे कोई लड़की नहीं मिलेगी मां कुछ भी बोलो लेकिन मुझे आपके पती पर बहुत गुस्सा आता है मेरे पती है थोड़ी तो पादर बनने का डिसाइड किया है नो ममी यौर मिस्टेकन मी शादी के बाद जो बनते है ना वो फादर सोने जैसी लड़की से प्यार करके तुम्हारे पती के सामने लाकर खड़ा करके यह बुलवाँगा अंकल अंकल इस लड़के के अलावा में और किसे से शादी नहीं क पता नहीं क्या-क्या बनना चाहता है इस वेदर में गर्म-गर्म कॉफी पीने का मज़ा ही कोछ और है क्या बात है बताओ लव करना है मुझे लड़की ढूंड के दे सबको सब तरह की लड़किया पसंद नहीं आती वो क्या है ना कि सबका अलग-अलग टेस्ट होता है चॉकलेट आइसक्रीम यह सब है ना पसंद नहीं होना चाहिए लाव आइसक्रीम बड़े लोग छोटे लोगों की इज़त करनी चाहिए मरने के लिए मेरी ही काड़ी मिली दिखा नहीं देता क्या चाहिए तुझे बेवड़ा पती मिलेगा ये मेरा श्रॉप है तुभारे चाहिए डिमपल नहीं रहना चाहिए ये क्या गुरु डिमपल वाली लड़की तो बहुत सुंदर दिखती है अरे वही तो मैटर ए उस डिमपल के ही वज़े से तो मेरी लाइफ का ट्रैक ही चेंज हो गया नहीं सब्या राइफ का एक सीग्रेट मैं तुझे बताता हूं चाहिए सुना था टिमपल फोबिया पहली बार सुना है यह कोई बिमारी है मेरी लाइफ में फर्स टाइम जो जगडा शुरू हुआ था ना वह उस डिमपल की वजह से वाह अरे यार मेरी चाहिकी रही तुन्या सी माइ फ्लैश बैक आज मेरा बद्दे है विश्य हैपी ब डिमपल सब कुछ भूल गया फेल हो गया उसके बाद वही फिलिंग टेंट में भी आ गई वन सगेंड डिमपल बुक पकड़ने के लिए बोला तो हाथ में जो हॉल टिकेट था वो नीचे गिर गया और पढ़ा हुआ सब भूल गया एक सब्जेक्ट उड़ गया रिजर्ट मुझे पता चला कि मेरी बुलेट टूट गई एक्जाम से ज्यादा मेरी गाड़ी ही इंपोर्टन थी तो अगर वो डिमपल नहीं दिखा होता तो या तो मैं लॉयर डॉक्टर या साइंटिस्ट बन जाता लेकिन उस एक डिमपल की वज़े से मेरे सारे अंबिशन्स का एक अरे साइड़ आटो साइड़ आटो यार अर जाओ यार अलो है बोलना I love you I love you अरे ये लव प्रपोस करने का टाइम ही क्या सोजाओ सोजाओ चलो चलो अरे बहुतो सब्सक्राइब बैय। क्या है बे लव हो गया क्या तुमको अभी मुझे लव हुआ है ये ज़रूरी नहीं मुझसे उस लड़की को लवव ये बहुत जरूरी है मतलब लव अरे काई को ऐसा समझने का फर्स डे में टेंपल सेकंड डे में जिम में थर्ड डे में कॉफी डे में देखा ऐसा समझ जानेगा अच्छा ये बता लाइफ में तुझे किसी लड़की ने ऐसे आई लव यू बोला है क्या नहीं तो फिर ये बहुत बड़ा मैटर है तुझे समझ मनी आएगा जा तू सिस्टर क्या है वह लड़की ओठी क्या सिस्टर वोटेगी तुम बता दूंगी तुम चुपचाकर बैट जाओ सिस्टर क्या हूँ एपल एपल मेडिसिन्स हेलो मिस्ट्र साजन वो लड़की ना उठ गई है एक्स्क्यूज मी मैं अंदर आ सकता हूँ बुके तुमने कल मुझे जैसे आई लव यू कहा था वो मैंने एक्सपेक्ट डैड बिजनस ट्रिप पर गए है मा तो हमेशा बजी रहती है शौपिंग कर देश्च को कॉल कर ने का टाइम यह मिला था ये सब कोन धिहान रखता अगर कोई मेरे साथ रहेगा तो सिक्योर रहोंगी यही सोच कर वो कहा ज़स्ट पॉर ज़स्ट पॉर्पेस्स आइ लव यू कह दिया और कुछ नहीं के अप अब अरे ये क्या इतनी जल्दी जा रहे हो आजाओ आजाओ तुमने कितने पुर्णिकिये होंगे जो तुम्हें ऐसा लड़का मिला तुम्हारे लिए ये बेचारा सुबे से कितना परिशान हो रहा था और एक मेरा पती है जो किसी काम का नहीं तुम बेटी में कितनी मेहनत करती हूं लेकिन वो दिन में एक बार भी फोज नहीं करता तुम दोनों को देखकर लगता है साक्षाथ शिव पार्वति की जोड़ी है और मैं बोल रही हूं तुम दोनों बिलकुल लक्षमी नारायन जैसे दिखते हो तुम्हें समझ में हारा है किया कब से रोकने की कोशिश करा हूं इतना ओर एक्टिंग करने की ज़रूवत नहीं है इस लड़की ने मुझे सच में प्रफोस नहीं किया था अपनी सिक्यारिटी के लिए एक लड़का रहना चाहिए इसलिए आप्शन में है लोव यू बोला था अब्सक्राइटी के ल शेकर अबर्बलम क्रिएट करो तो पुलीस कंप्लेइंड करने के लिए मुझे तुम्हारा नंबर चाहिए सिर्फ सेफटी के लिए ऑई लव से ज्यादा फ्रेंड्शिप बड़ी होती है यह मैं आज समझ गया लड़का लड़का होता है लेकिन लड़की लड़की होती है चीक तो है ना चलो चलते हैं अरे थोड़ा रुख तो सही उसे जाने तक देखते हैं यह बगवाल चल चलते हैं मेरे दोस्त के लिए एक ब अच्छी अच्छी आदमी को मिस्यूज करना ही गलत है फिर आइच यू बोलूगी तो और भी पाप लगेगा नो वे मैं नहीं बहुत मेरी उम्रों भी बहुत कम है मैं तो कोई अच्छी लड़की ढून कर शादी करके फादर बनने का बहुत-बड़ा द्रीम देख रहा मेरे फिलिंग्स के साथ मत खेलो मेरे तुमारे बिच कोई जगडा नहीं है बस एक बार अपना दिल खोल कर अपने मुझे मुझे आइट यू बोल दो मा कसम मैं चुप-चाप यहां से चला जाओंगा तो मेरे मुझे ऐसा कहलवा कर मुझे पाप लगाना चाहते हो मैं अच देख लिया ना बेकसुर आदमी को मैंने मारा तो मैं एक नंबर का बुरा आदमी हूँ कि नहीं मुझे एक कांसे सुनाई देता था आप ने थपड़ मारा तो मुझे दूसरे कांसे भी सुनाई देने लगा आप ग्रेट है भाईया आप महान है बहुत-बहुत धन्यवाद देखा यार यह कोई पागल आदमी है एक दो सिच्वेशन देखकर एक आदमी अच्छा है या बुरा यह कोई डिसाइड नहीं कर सकता है एक काम करो चार-पांच दिन मेरे साथ घूमो उसके बाद आपको खुद पता चलेगा कि मैं अच्छा हूं या बुरा हूं फिर तुम्हारा फर्स टाइम है फिर भी तुमने नाइस परफॉरमेंस दी सर उस लड़की ने रियली आई हेट यू बोला तो में क्या करूंगा पगला है पगला है तु सच में अभी उसे तुझे आई हीट यू बोला इंपोर्टन नहीं है अगले दो तीन दिन में वह तुमस तुमसे मैल्ट हो जाती है हा अटब अपरी लव स्टोरी को एक बुक की तरह फील करो पूरी जनरेशन को हैल्प मिल जाएगी छोगत कमपैनियन यह गुड कमपैनियन किसी भी पार्क में लेकर जाओ ओ जाओ या किसी सिनिमा हॉल में लेकर सिनिमा हुआ हम जैसे बुरे लोग ऐसी जगह पर आते हैं यह मेरा फेवरेट थीटर है हाँ यह यह हलो इतनी टाइट टी-शिट पहने की क्या जरूरह थी सब को अपने डोले-चोले दिखाने थे क्या हाँ आप क्यों इतना लिप्स्टिक लगा कर आई हो अंधरे में सब को अपना होड द इस अरी फ्रेंड घर जातों बीवी परिशान करती है थीटर में वेठो तो यह लवर्स परिशान करते हैं नो टच नो किस अट लिस्ट एक हाग तो किया नहीं नहीं किया तो फिर क्या खाग किया अचा यह बताओ तुम उसे कौन से थीटर में लिखे गए थी अधिया यह सूपर सिनेमा सर अरे कौन सा सूपर से इमार ओम दिखाए उसे अर ने अरे ओम दिखाने के बाद तो प्रेगनेंट लेडी की डिलिवरी वहीं पर ओजाती है तो उसे देखके तेरी लवस्तोरी कैसे शुरू होगी नॉंसेंस है तू तू तो पदिशे कुछ पता दिया सब्सक्राइब नॉंसेंस स्टूपिड इसका घर का है और यार चुबटा तूबटा सौरी बोला है सर अप्रोच नम्मर वन पूरी तरह से बरबाद हो गई है अप्रोच नम्मर टू शेरिंग इसे पूरी तरह से करक परफॉर्म करना जूट बोलो लड़की को इंप्रेस क अब उसकी भावराओं को समझो उसे किसी यूद्ध सेंटर में लेकर जाओ उसे मनाओ और फिर एंगेज हो जाओ काम करते हों तुम बहुत काम करता हो मैं यह नहीं हो और कहां तक पड़े हो बहुत पढ़ाई कियह अ meant अगर फाल तुत खोंटे रहते हो तो ईगेस किसीनों किसी से प्यार तो किया होगाher dingen एक्चुली एक ही लड़की से मुझे दो बार प्यार हो गया था फरस्ट टाइम मैंने उसके घर में देखा तो वो डांस कर रही थी उसे देखते ही मेरा चाय कप टप से मीचे गिर गया सिर्फ यह कप ही नहीं फिसला था मेरा तो दिल भी फिसल गया लव एट फस साइट नेक किसी और से लव कर रही है चलो कोई बात नहीं उसके साथ वो रहे के खुश है तो मैं भी निकल गया और चोड़ दिया तुम ने तुम तो छोड़ने वालों में से नहीं लग रहे हो जूट कह रहे हो ना कोई और मिला नहीं कि यह फिल्मी स्टोरी सुनाने के लिए हाँ मैं प्यार बताती हूं सुनो एक्चली मुझे एक बार एक लड़के से प्यार हुआ था प्यार राम नव्मी के दिन एक गादा जी मंदिर की सीड़ी चड़ रहे थे और अचानक से उनका पहर भिसल गया ऐसा लगा जैसे राम जी ने सोहम अपना दूद भेजा था उन्हें बचाने के लिए लव एट फॉस साइट मैं तो फिदा हो गई थी उसपर मंदिर से दर्शन करके बाहर आते वक्त मैंने देखा कि वही लड़का उस दादा जी को डांट रहा था उसकी बाइक के सामने चपल रखने के लिए तभी मुझे पता चला कि उसके लख्षण राम जी के जैसे रही बल्कि रावन के जैसे थे उसके बाद मैंने बहुत साइ हो रहा है कि अगर तु ऐसे करता रहा तो लड़की नौन सिंकों के नौन स्टॉप भाज जाएगी फिर पश्तारमत तुम समझ नहीं रहे इसे मैंने जितनी भी ट्रिक्स समझाई वह सब फ्लॉप हो गई है यह क्या सर आप इस तरह से बात कर रहा है यह किसके साथ उची आ पूची आवाज करेंगा सर आप लाव गुरू है एक्शन हिरो क्यों बन रहे है आप सर पांच नियार ज्यादा दे लिजे मगर अच्छा सा आइडिया दिजिए इसको आइडिया देरे से कोई फाइद रही पांच जार नहीं लूगा पूरे बीस हजार लूगा पूची से हाँ ठीक है मैं नहीं तूँगा आणया है तो हमारे दिल पकी सर कॉंप्रमाइज कॉंप्रमाइज अप्रोच नमर त्री शॉपिंग वो जोब भाएंगे सब देलाव सर फ्लीज कम क्रोजर सर फ्लीज टोंट टच में वो तुन आ रहे है सर सूर्या यह चाहिए पर बैठने वाले सभी राजकुमार नहीं बनते हैं और बाया हाथ उठाने वाले अमिता बच्चन नहीं बन सकते हैं और हर कोई अमरिश पूरी की तरह विलन नहीं बन सकते नियात अच्छी होनी चाहिए उसमें लोगों को हसानी की कला होनी चाहिए लोगों के दुखदर्थ को समझने की ताकत होनी चाहिए वही इंसान होता है यू माइंड एट समझ गई अगर नहीं समझ मैं तो चलो चुप-चाप मेरे पीछे-पीछे मैं कुछ नहीं दिलवाऊंगा वैसे टाइम किसको है समझाने का अप्रोच नमर थी भी बरबाद हो गई तो अब हम गाते हैं लिए प्रोच नमर फॉर की तो सार क्या है सिक्च्रिटी हमारे लरके को चीते से भी थेज़ हागना होगा वह आरहा है देखो अरे वह देखो मेरे बैग नेकर भाग रहे हैं आां पॉई लगज़ने, इतों लिट रखे हम फालेश है का दुछ नौरो रखे डलो वे थालतल, सोच आप शर्या ले! के प्र शकतत्र, टुछ लेख रखे हम जुछ तो परखे हम जुछ UK восly हेε дело हे 원ा ह criticizing जाट जातो हर वह एक ब inhसी कि आपी हम ने हर एक है हो ठाल्स बहिक कि आप ऑगार कि घय झान से मैं एक हुट जो जो प्रिश एक हुट जो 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 3 कर चृह्ट जो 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 कि उटिवा प्रिश पराव भ recipient यह जा कर फाइट करके मेरा बैग लेकर आओ ना वो मेरा फेवरेट बैग है जाओ ना यह बैग उनर मैं हूँ या तुम्हो मुजिक साइड हो जारे तुम्हो यह वर तुम्हो यह झाच मिदश थाच हो यह। हुआ सर है उठाच होगा सर हुआ लो सर सै इस मिल होगा है सब कुछ करेक्ट है ना मैंने पहले ही बताय था मैं बहुत बुरा इंसान हूं अब घर जाओ अरड़ जया है जो कह सकत Records do और यूमिया रात्रे में भी झीष्ट से प्रते हैativa बताँ है अभया कह स्यरों कि मैं यूम् wakes us आ जा कहते हैतो और जाच क्यु सुभ आज़ीव आज निए किस भी हो गया तो अब समझो लब हो गया आज रात को सोएगी नहीं कल सुबह आकर तुमसे बोलेगी कि क्या तुम मुझे प्यार करते हो या नहीं हाँ बोलो लड़की बहुत ही फास्त है देख लेना वो सब को समाल लेगी अब सब कुछ वह समाल लेगी तुम्हारे दबाने यह पता चल रहा है कि तुम दीप ली उसके लिए लेकिन उसके हाट में जाने के लिए तुने मेरी च्छाती में लात मारी कौन सर थी ओवर एक्टिंग मत कर आप चल जा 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 सर जा कब दूं सर क्या पेमेंट तुने प्यार में पड़ते ही लड़का कित्रा फास्त हो गय तो वहीं पर मिलके लेंडेंज सेटल कर लेंगे अब चलता हूं सर अरे अब चाती तुख रहे हैं तो जा सुन बेटा मैं यहां एक फंक्शन में आई हूँ यहां बहुत सारी अच्छी लड़किया है दिखने में भी बहुत अच्छी है तो अपने लिए लड़की खुद अच्छेगर की होनी चाहिए उस मामले में तो मेरी वाली पक्का गोल्ड है हलो हलो मां मैं बाद में फोन करता हूँ हम में जैसा प्लान किया था बिल्कुल ऐसा हुआ हुआ अच्छा तो पहले से फिक्स था क्या अगर मैं ऐसे ही जाकर डिरेक्ली उसे प्रपोस कर देती त अच्छा तो मैंने कोई है तो अच्छा तो मैंने कोई है तो अपने आपको बट बीडी तोप समझ रहा है किया तो तुम दोनों नहीं मुझे बहुत है मेरे चाइल्ड होड्रीम को फुल्फिल करने के लिए थांक यू सो मच आइल लब यू आप यू आप यू चूर्स पानी वड़का है वड़का अब यू अब यू बटी है कलेजी यह पाया है बेजा है गोटी है बजरी है गुर्दा है और कलेजी भी है वोलो क्या चाहिए तो अच्छा चलो तुम्हारा यह सब काम तो मैंने करवा दिया उसके बदले मुझे फोन कब दिलवाओगी हाई हलो नमस्कार अच्छा तुम दोनों ऐसे आए होगे और यह सामने से आई होगी अचानक मिल गए तो कैजूली बात करने बटे होगे यह सही कह रहा हूं ना गुरुजी है एक तम सही बोला लेकिन मैंने तुम्हें को आने के लिए काता तुम सुबहें क्यों आगे ओके अब जरा आखे बंद करेंगी मैडम है तुझे भी मारूगा तेरे बाप को भी मारूंगा क्या है वो एप्रोच नमबर वन क्या है शीवा भाई के फिल्म नहीं देखने को कहने वाला तू को होता है अप्रोच नमबर टू क्या था शेरिंग महात्मा लोग पैदा हुए इस जूड़ भी मांगेगी उसे दिलवाने के लिए पैसा क्या बाप देगा अरे इसे छोड़ दो तो यह पुरा मौल मांग लेगी अच्छा नमबर 4 क्या था वह तो वह था और शिक्यारिटी स्क्यारिटी गुंडे भेजेगा मेरे पीछे अच्छा यह बता तु कौन से यु कमीना है तु अरे मार उसे मार नहीं आया तो तेरे पास भी मैं आ रहा हूं एक मिनिट जरा इसकी पिटाई होने दे यह बास यह चेर लेकर बैठ और तुम लड़कियां अगर पसंद आया तो डारिक्ट आकर मैं तुमसे प्यार करती हूं अगर तुम्हें डिम्पल पसंद न भाई बहन भाई हो तो ऐसा बहन हो तो ऐसी भाई बहन का प्यार इन सारी फिल्मों का रिकॉर्ड तो तुमने ब्रेक कर दिया फोन मिल जाने के लालच में तु इनके साथ हो गया अशा कुछ नहीं गुरू अब क्या है कच्रा कमीने चिंदी कहीं के सड़े वे टायर प्रेटियो लिखकर रखना अब से तुम कौन हो मैं कौन हो खताम समझे तुझे प्रेंट इसलिए तुझे बाद में मारूंगा चल बै अरे बास एक समोसा तो खा कर जाओ चलो यहां से गौरी तुम यहां पर उदास क्यों बैठी हो उस लड़के का गुस्सा तुम खाने पर क्यों निकाल रही हो गौरी तुम जैसी सुन्दर लड़की पाने के लिए कई लड़के भगवान के सामने घी का दिया जला कर प्राथना करते हैं वैसे भी तुम नहीं मिले इसलिए उसे सैड होना चाहिए तुम यहां बैठकर क्यों रो रही हो गौरी अगर तुम्हें अपने प्यार पर भरोसा है तो तुम अपना वन वे लव टूबे बनाकर मुझे दिखाओ अगर मुझे सच में लगा कि तुम्हारे प्यार में सच्चाई है तो मैं खुद उस लड़के यह ना किसी से प्यार करती है अगर तुम अपने भहिया से बात करती हो वह पापा भी घर पर है लेकिन भहिया घर में नहीं है है प्रभू कुछ भी करके इस लड़की को मेरे घर की बहु बना दो हाँ एक काम करो कल हम मृतिंजे टेंपल में हूम रखने वाले हैं तुम सब लोग वही आ जाओ ओके ओके वह लड़की कौन है जिसने पॉपल कलर का चुड़ीतार पहना है कितनी सुदर थी ना उसे घर बातचीत कर लेती है मां आप क्या सोच रही है मुझे पता है ओवर इमेजिनेशन मत कीजिए वो किसी से प्यार करती है प्यार चीए यह आज कल की लड़कियां भी ना बड़ी बात में होती है प्यार में पहले ही पढ़ जा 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 तूजा आपने तो मेरे सारे सप्वें त मुझे अज तो पूरी होमली लग रही है यह बह्या भाईया उटत वो लोग मेरी फ्रेंड्स है कोई प्यार व्यार का चक्कर है आप हमेशा प्यार करने वालों की मदद करते हैं ना तो मेरी फ्रेंड की भी मदद कीजिए ना मदद करनी हैं तो ठीक है कर देते हैं भाइया यह लक्षमी राधा श्वेता यह है बच्पन से ही मैं उससे बहुत प्यार करती हूं उसके अलावा किसी के बार में सोच भी नहीं जगती पर मैंने उससे जूट कहा और उसके दोस्त के साथ में कर ड्रामा भी किया लेकिन मैंने यह सारा ड्रा को बताऊंगी कि वो मेरे पीछे नहीं आया था मैं उसके पीछे गए थी मैंने उसे हमेशा ऐसे प्यार करूं कि और उसे चोटे बच्चे की तरह संभालूंगी हैलो बस हुआ पहले उस लड़के के डीटेल्स दो मैं खुद बात कर रही हूं ना तुम भीच में क्यों बोल सब्सक्राइब कर दो मैं कमा कर बालूंगी इसके बाद तो मैं कुछ भी नहीं कर सकता है शिवा भाया बोल रहे है ना वो बुरा आदमी है समझ में नहीं आता क्या तेरा सिफ हां मैं जिससे प्यार करती हूं वह और कोई नहीं बल्कि कि यही है भाया यह इच्छा पूली कर दी में नो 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 मैं अपनी बेटी की यादी उसके साथ करवाऊंगा हजारों लोगों को काम देने वाला एक कॉर्परेट कंपनी का ओनर एक और इमप्लायट के साथ अपनी बेटी की शादी करेगा तो लोग क्या कहेंगे वो लड़का कुछ कमाता भी नहीं है, शादी के बाद बीवी का ख्याल कैसे रखेगा, बच्चों को कैसे पालेगा? करेक्ट, करेक्ट, क्या करेक्ट है, शादी से पहले आप क्या करते थे? वो, पहाब, वो, अनेम्प्लोईड हमारी लव स्टोरी थोड़ी अलग है, चड़ो उसे सही का, उसके अलवा किसी और से शादी करेंगे तो वो अपनी खुश नहीं रह पाएगे? कि मुझे ऐसा ही लग रहा है जी हमारे प्यार को हमारे घर वालों ने सपोर्ट नहीं किया मैं एक माँ बनकर अपनी बेटी के प्यार को सपोर्ट करना चाहती हूं प्लीज मान जाहिए बच्ची की खुशी के सामने क्या जाइदात क्या पैसा अब मान भी जा शशी जब सारे तो मैं क्या कह सकता हूं यह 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 बुरा मत मानिये सपोर्ट करता है तो केमिस्ट्री ड़ेंट सपोर्ट करेंगा सब्सक्राइब अपनी बेटी की शादी की बजाए तोड़ने की कोशिश कर रहा है मेरा बाप हमें आपका बेटा बहुत पसंद नहीं है संसकार प्रोफेसर का डायलोग सुनकर इंफ्लूएंस हो गया क्या वो क्या है ना फॉस्ट टाइमेंट हो रही है इसलिए तोड़ा डर लग रहा है और कुछ नहीं हो मेरे तो दो हुए यह तीसरा वाला है डर लग रहा है मैं जो बुलता हूँ हो सुनो जबरदस्ती से प्यार करने वाले जो बहादूर प्रेमी होते हैं वो हमेशा मास्त रहते हैं उनकी एक इच्छा होती है कि लोग उनकी मूच देके और खुश हो जाए गले में मंगल सूत मेरे जाए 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 होवन पुत्र हनुमान की तुम्हारे पिता जी कहां है अरे आप अभी आ रहे है नमस्ते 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 स्पेशल क्लास था ना इसलिए यह लोग बस जाए ही रहे हैं तो फिर मिलेंगे बाई मैं जड़ा चोड़कर आते हैं हलो अबे कल से हम दोनों को डिक्समारना है अब अब आपके साथ में परस्टनल बात करना चाहता हूं अब आपकी माने अपना सब कुछ बेच कर यह जिम तयार कर वाकर आपको दिया है क्यों फाल तुके तुम यह सब कुछ कर रहे हो उसकी समझ में कुछ भी नहीं है उसे शायद तुम पर बहुत जादा भरोसा है बड़े लोगों के साथ रिष्टा जोड़ रहे हैं तो उन लोगों के सामने अपने बेटे का सर जुकना नहीं चाहिए इसलिए उसने यह सब क इस तरह की बाते आप अपने स्टुडेंट से कीजिए आप मेरे साथ ऐसे बाते क्यों कर रहे हैं प्रोफेसर मैं राइट कि मैं आपकी भावनें अच्छे से समझ जखता हूं सर देखे सर मेरे लिए मेरी पत्मी मुझे प्राणों से ज्यादा प्यारी है अगर उसकी आखों से एक पूंद आंसु भी निकला ना तो मुझे मुझे सहन नहीं होगा सर पापा पापा उसके प्यार की बुनियात पर खड़े इस जिन को अच्छी तरह से चलाएगा सर प्लीज किसी भी बात को सिरियसली न लेने वाला वो लड़का उस दिन अपने पिता की बात को लेकर बहुत सिरियस हो गया रात को ठीक से सो नहीं पाया सूबह होने से पहले उसकी तकदीर ने उसके लिए एक सर्प्राइज रेड़ी कर रखा हापी बार्देश दोगे अरे सप्राइज यह नहीं है बाहर है सप्राइज सोल्जर के बाइज वडूला आया है आमी से लेटर आया है आर्मी में मैंने तो पास होने जैसा कुछ लिखा नहीं है नमस्ते जी आपको एक शुब समाचार देना है वो क्या है ना जब से आपकी बेटी की मंगनी मेरे बेटे के साथ हुई है तब से उसका सब कुछ शुबी-शुब हो रहा है इस वाइब आर्मी से उसका सेलेक्शन ओ अगर आपको कोई दिक्कत नहीं है तो कोई बात नहीं तो हुई गई है नो प्रॉब्लम और तो तो एक गाय तक की रखवाली नहीं कर सकता और अब देश की रखवाली करने जा रहा है विजाई बाबाबा आप रहो प्रव्लम झालाल है जाता है मैं तुछ तन्ममा रेलाई प्पी लेकर आई हो है थाल्गिफ्ट इ descartu समयं तुम्हाराई कियू दिया पता है तुम्हाराई कि यू पपी यू दिया पता है तुम्हाराई पता प्यार के लिएcharged रह है does it तुम आमी में सेलेक्ट हो गए हो ना अभी अभी तो एंगेजमेंट हुई है तुम्हारा पती बने वाला हुँ जिम ओपन की है कल के दिन में शादी करके अच्छा संसार बसाने का छोड़ कर कॉंग्रेजुलेशन बोल रही हो तुम कॉंग्रेजुलेशन बोल रही हो मतलब जयादा कुछ नहीं सीधा अपने बाप के पास जाओ मेरे होने वाले पती को आर्मी में भेज रहे हैं कल के दिन अकर उसे कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा और तो और इस पपी का क्या हाल होगा ऐसे जोर से रोते हुए शुरूती के रेंज में आसू दिखा कर बड़ा सीन क्रियेट कर दो बास सुनो मेरा आर्मी जाने का प्रोग्रम कैसे भी कैंसल कर दो प्लीज तो इस पॉपी के साथ और तुम्हारे साथ मैं खुशी-खुशी रहे जाओंगा मुझे डाउट है कि हमारी चादी होगी भी तुम्हें ऐसा क्यों बोल रही हो तुम्हें मेरे फाम अगर मिस किया तो इस दन कहना नहीं मिलता है है अगर ऐसे मैं तो मामी में नहीं गए तो हमारी शादी होगी है या नहीं मुझे डाउट है बोस्ली चांसे कि नहीं होगी ऐसी बात नहीं है जानू आँ सोचा था मैं ड्रामा कर रहा हूं लेकिन ये तो मुझसे भी बड़ी ड्रामे बास है ऐसा है तो ये प्लान वर्क आउट नहीं होगा क्या जानू बिल्कुल भी नहीं जल्दी आना बेटा आखरी मुवमेंट में तो कम से कम पार्टी चेंज करो ना प्लीज मा कभी अपनी पार्टी चेंज नहीं करती ये टाइम जोग करने का नहीं है इतनी सारे लोग तुझे चोड़ने आये हैं नहीं जाएगा तो कैसे लगेगा सुनिये आशिरवाद तो दी करना चाहते हैं खुश हो जाओ इस एरिया में मेरे बारे में जो कोई पूछेगा ना उसे स्वीट खिला कर खुश कर दो हां अच्छे से अपना काम करना और पूरा ख्यार रखना दूर से चाटा कर बश्या हो गया हो गया है जीते रहो बेटा हम इतजार करें कियू सो मच है यह कौन है ऐसा लग रहा है जैसे सीधा यहां से जंग लड़ने जा रहा हो पूरी फैमली लेकर आगे अपनी विदाई के लिए हमारी कोई फैमली नहीं है क्या ओ बच्चे जल्दी चलो टाइम हो रहा है आप उसी जानते हैं क्या सर बच्पन से ही सोल जा रहे बोल बोल मैंने पहचाना नहीं आपको अभी पहचाना ना पहचान लिया बॉस आप दूर खड़े तरने इसले पहचान नहीं पाया सफर में जाने से पहले पूरे परिवार का अश्राद लेना बहुत जरूरी है बहुत अच्छे से गुजरता है देखो मैं भी अपना पूरा परिव कर फे देंजर है जरता है मैं लिटता है खड़े उिवत ऴुजरता लिख 50 अध घुचत कर दोगो कावेरी सुब्बू के सामने तु बजा रहा है कि सब लोगों को अलट रहना है सब लोग अपनी कॉफी टी लेकर अपनी सीट पना कर बैट जाए रुख बैद देखो मैं तो इस्टे कौन है बैब बॉस उट गए क्या अब क्या करूं अब अब बॉस क्यों बेद मुझे क्यो अब सुचे आपको क्या डिस्टरब करों इसलिए अपको नहीं क्या कहा कि अरे वो लड़की बेचार इतनी चिला रही है जाओ जाके बचाओ उसे अरे जरा उसकी शकल तो देखो कितना डराओना है दिखने में बिलकुल चंबल के डाकू की तरह लग रहा है पुलिस वाले कुछ नहीं बोल रहा है हम लोग क्या करेंगे भाई तो फिर अपने सोल्जर्स को भीजो ना वो लोग अभी सोल्जर के लिए सिलेक्ट हुए बने नहीं है भाई हाथ पर ठीक रहाएगा तो ही ट्रेडिंग ले पाएंग हमारे भी हाथ पर इंपोर्टन्ट है चाहो तो तुम ही जा कर बचा लो हाँ अभी रेल्वी चेशन पर हूँ आधे घंटे में प्रहुच जाओंगा ठीक सिर समझा देना हम से टराएगा तो वो बचेगा नहीं चुड़ोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोग कि निजे करो ए बच्चा तू जानता है किसे टकरा रहा है कावेरी सुबू का दूसरा नाम मात है मुर्गा चिलाता है तो सुबा होती है बिल्ली चिलाती है तो अशुब होता है लेकिन जब ये सूरिया अपने उंगलियां बजाता है कि तो सामने जो भी खड़ा है उसका नसीब हमेशा हमेशा के लिए खराब हो जाता है उड़ादो इससे पूरी सटक गई है मेरी एए खाटम काटो हो बोड़ों से जो चल जो चल चल सुरी भाई लेकर जाये बॉस ऐसे ले जाये या ऐसे ले जाये या फिर ऐसे ले जाये मुझे कोई दिक्कत नहीं है सौरी बॉस वह उठे गाया नहीं यह डाउट है आराम से सो चुका है थैंक्स की जुरूत नहीं है अरे पॉपरे मेरे ट्रेन निकल रही है एनिवेज बाई ए उठो आखे खोल कर देखो उठो सुन रहे हो ना देखो मुझे तुम पूछ रहे थे ना मेरा प्रेमी कौन है प्रेमी कौन है तो गौर से देखो यह है मेरा प्रेमी हाँ मैं इसे ही प्यार करती हूँ कौन है ये लड़की? क्यों इसे अपना लवर कह रही है? इन दोनों के बीच में कौन सी लव स्टोरी है ये? ऐसे स्टेक उस सवालों के जवाब आपको मिलेंगे अफ्टर अस्माल प्रेमी अरे आप हैं कौन और मुझे अपना लवर क्यों बुला रही हो और वो लो कौन थे? मैं आप से ही तो पूछ रहा हूँ रुकिये वाँ अरे इसे रो क्यों रही हो अरे ये क्या टरन हो गया लाइफ में अच्छे वाँ अब कहां गई है मैडम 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 और यह क्या कर रही हो कर शुसाइट कर रही हो और भात महत्या करना बहुत बड़ा प्रापप पता नहीं है क्या मेरी बात मालों जरा मेरे बारे में सोच़ो अगर आप का कुछ भी हो जाए तो अरे रे रे जरा सोचो तो मुझे तो सब के सामने लवर बोल दिया अगर तुम्हें कुछ हो गया तो सब लोग ऐसा सोचेंगी कि मैंने तुम्हें धक्का दे दिया और मुझे फांसी हो जाएगी अगर आपको कुछ प्राब्लम में तो मैं मदद करूंगा आपकी इसलिए पहले शांत हो जाएगे बैठकर आराम से बात करते हैं आई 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 हाथ दोना हाथ दो मेरा यकीन करो हाथ दो हाथ दोना आओ बोलो क्या प्राब्लम है आपकी मेरा नाम अंसिका है यह आसु पोच कर भी बता सकती हो ना पहले आसु पोच लो आसपास के सौग आवो में से सिफ मेरा ही खांदान है जो गरीगों की मदद करने में विश्वास रखता है हमारी और शेर खांदान की दुश्मनी है फिर भी मैंने उसी खांदान के एक लड़के से प्यार किया और वो लड़का मुंबई में काम करता है मैं भी मुंबई ही जा रही थी मैं घर से भाग का स्टेशन पर तो आ गई पर ट्रेन एक गंटा लेट थी और मेरे घरवालों ने मुझे पंकड़ लिया अगर घरवालों को यह पता चल गया कि मैं उस लड़के से प्यार करती हूं तो वो लोग मुझे मार देंगे और उसे भी मार देंगे इस अब ही तो इसके लिए सुसेट करने की क्या जरूद है तब तक अपने फ्रेंड के पास जाके रह लो अच्छा बस एक हफ्ता रुग जाओ अपने फ्रेंड को सारी बाते बता दो और उसके बाद अपने लवर के साथ बाग जाए लिया है वह लोग मुझे डून कर मेरे शा जाओगी तो भागी हुई लड़की वापस आगई यह सोचकर खुश हो जाएंगे सब और एक हफटे के बाद थिर से भाग जाना अरे एक हफता पहली ही तो भागी ती अभी वापस भाग गयी उसकी तो आदते भागने की आसे सोचकर सब लोग चूप हो जाएंगे और में तो हम सब्राइब कर वा लिया आपको यह जरूरी है लाइन दी था करो grandson औही। कर थोड़ी डिसे टॉठ लेकिन मुझे डाउट लिए है पहले उसे क्लियर करो उत्य Во पहुंचने से पहले ही डाउट है अच्छा ठीक है पूछ रोड पर एक लड़का इंट्रव्यू के लिए जाता है और एक लड़का होता है जो सूसाइड करने के लिए जाता है अब उस लड़के को इंट्रव्यू के लिए जाना चाहिए या फिर उस लड़के को बचाना चाहिए ऐसा क्यों पूछ रहा है बे के बुछाने का हमें सिर्फ एक ही चांस मिलता है तो मरने वाले को बचाना ही है मरने वाले को बचाया तो बॉर्डर पर गन पकड़ कर जो देश की सेवा करने के लिए लुद ऑना इसका मतलब हो आमी में मेरे बगवाने मुझे रास्ता दिखा दिया अब चलो तुम्हारे घर चलते हैं वैसे भी मुझे लवर तो बोली दिया है ना अब तुम्हारा लवर कब आने वाला है यह सही से पूछ लो उसके आते ही उसके साथ भाग जाना तुम्हारे घरवाले समझेंगे तुम मेरे साथ भाग चुकी हो उससे के आओगा तुम भी सेफ और तुम्हारा लवर भी सेफ ठीक है ना सुनो गाउं का नाम क्या है लक्षमेंट तीर्थ मैंने बोला था ना कि मुझे जमीन दे दो तुम्हें पैसे मिल जाएंगे लेकिन तुम लोगों को बाच्चर भी चड़ गई है मैं वादा कर चुका हूं कि इस जमीन पर एक फैक्ट्री खड़ी होगी और हमारे खांदान का किया हुआ वादा कभी टलता नहीं है तस दिन का बढ़र बाक्ते रहा हूं तो हरखत्म होने के बाद शमीन देकर पैसा ले जाओ जान जेते हैं वां मुझे हैं चाहें कुछ भी कर लो है निसी में में भागवान के सामने तूप उचीarya को में मेरे दादा के सामने कभी नहीं कर सकता क्योंकि भगवान तुझे माफ कर सकता है लेकिन नहीं करूँगा छोड़ दे महसूर में हमारा यह तो बेल्ट है वैसे मैं भी एक कानी सुनाता हूं उसे ध्यान से जुनों फर्स्ट टाइम कॉफी डे में देखा नेक्स्स बस में देखा थर्ड टाइम बस टॉपर देखा तुमने देखा ही नहीं एक बार वारिश आ रही थी तो मैंने तुम्हें चाता तुम्हारा गाउं दिखी नहीं रहे थोड़ी दूर चल कर जाना होगा जिया बात है ächाम चल्रेल यां मेलब कवान का लक्श्मी नरसिम्हा स्वाब सभी निवास और रहे कमाले यहां तो कोई दिख ही नहीं रहें पूरा खाली- खाली लग रहा है इतनी बड़ी हवेली लेकिन कोई रहता है कि नहीं इसमें अप्पाजी वो आ गया वो आ गया अरे कौन आ गया कि में करकिन आ गया गया वो आ बेल आ गया झाल से अग्षे घा गया खागो आ गया गया जो आदो आ गया गया आ गया जो आदानु आ तादा जी अप्पाजी के स्वागत में जए यह इस वक्त यहां क्यों आगए सर आप मेरे लिए भगवान की तरह आए हैं अगर आपको आने में दो मिनिट भी देर हो जाती तो पता नहीं यह लोग मेरी जान ही ले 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 लेते अरे मेरी मां तुझे सलाम हो अब जो कुछ भी हो तुमारे फादर और तुमारे ग्राइंड फादर जो भी लड़का देखेंगे उसके साथ तुम खुछ रहो लेकिन भगवान के लिए मुझे बूल जाओ और मेरा रास्ता चोड़ो मैं मुझे फोन आया था सर आपके बेटी से शादी करूंगा तो पूरा स्टेट ही नहीं इस देश के किसी भी कोने में रहूंगा तो मुझे मार्केट टपका देंगे ऐसा बोला था सर हां कौन वही सर जो आपके दुश्मन है वह लोग हां सर चार-पांच लोगों से मैंने सब्सक्राइब बाइब मैडम यह जब यह लोग इतने स्ट्रॉंग है तो पता नहीं सामने वाली पार्टी कितनी स्ट्रॉंग होगी है भगवान मेरे शिव भगवान लुक जाओ इधर आओ सर हमारे घर की बेटी किसके साथ जीएगी किसके साथ घर बसाएगी इसका फैसला करने वाले हम है तुम दोनों का प्यार मुझे मन्जूर है जाओ अंदर कि ससुर जी आपने ठीक नहीं किया अगर आपको आने में थोड़ी देर होती तो मैं उसे शूट कर देता चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपनी बेटी की शादी उससे नहीं करूंगा नहीं करूंगा अपने घर का कपड़ा अगर काटे पर गिर जाए तो उसे समहाल कर निकालना ही बुद्धिमान का काम है वो छोड़ कर जाने को तयार है और अपनी बेटी के रिष्टे की बातचित भी हो गई है तो हर खत्म होने तक चुप-चप बैटे रहा हाँ खाना खालिया हाँ खालि जूलो गोड़ झालिया है तो हर खत्म ही बाए तो हर खत्म है जूलोग तो हर खत्म है अजलोग! अरे भाई ये सब क्या चल रहा है इसे भोवी क्रिड़ा कहते हैं वो जो मटका है उसे जो मादमी पहले फोड़ेगा उस गाउवाले को सारा हक मिल जाएगा ये इतना भैंकर तरीके से क्यों बता रहे हो भाई ये बात और भैंकर है कैरेक्टर में इतना डरा रहे हो यार कमाले इस बार भी शेर खांदान का लोग जीते हैं अरे रेफरी भाई ये युद्ध कैसा ये कैसी दुश्मनिय को समझाओ यार ये बहुत बड़ी कहानी है बेटा तो वो कहानी छोटी करके बताओ न करीब देड़ सौ साल पहले पुराने मैसुर शेहर से दो प्रतिष्ठित खांदान के लोग यहां पर आये थे पहला खांदान था सिंग खांदान और दूसरा खांदान था जमीदार शेर खांदान सिंग खांदान के लड़के की शादी जमीदार शेर खांदान की लड़की से हुई हाँ ठीक है हमारे अपाजी के तीन बच्चे थे एक लड़का, दो लड़की उनका बेटा भगवान का रूप जनता की सेवा ही उनका धार्म और जमिदार का भी एक बेटा और एक बेटी बेटा विदेश से अपनी पढ़ाई पूरी करके आया अमा जी अपने भाई से बहुत प्यार करती थी अपने भाई के बेटे के साथ अपने बेटी की शादी करवाना चाहती थी मगर ऐसा नहीं हो सका अमा जी की बेटी ने अपनी सारी बाते भाई को बता दी वो भर के खजानची से बहुत प्यार करती थी भाई को अपनी बहन से बहुत प्यार था बिना कुछ भी पूछे भाई ने अपने बहन के प्यार को स्विकार कर लिया और बिना कुछ बताए खजानची के साथ अपनी बहन की शादी करती और ये शादी लक्षमी नरसिम्ह स्वामी के समक्ष हुई और दूसरी तरफ उस लड़के ने इसे अपना अपमान मान कर दो लोगों को गोली बाप गई और खुद भी आज़िक गया यह सारी घटना उसकी मां के सामने हुई जिस सद्मे से उनकी भी मौत हो गई वहीं रुग जाओ आगे मत बढ़ना मेरे घर में चिराग जलाने का वादा किया था तुमने लेकिन मेरे पूरे खांदान को खत्म कर दिया तुम तो न्याय करते हो न तो इसका न्याय करो न्याए को भगवान मनने वाला खांदान है हमारा, हम न्याए से पीछे नहीं अटते, इसी पल से हमारे दोनों बच्चे हमारे लिए मर गए, उन्हें काओं से तड़ी पार कर रहा हूं, अपनी जायदात का आदा हिस्सा मैं शेर खांदान को दे दूँगा उस दिन से भाई और बेहन का रिष्टा तूट गया, सारे संबंद बिखर गये, बेटा उसके बाद कहां चला गया, कुछ भी पता नहीं चला, उसके बाद गावाले हमेशा आपस में जगरते ही रहे, सारे संबंद खत्म हो चुके थे, लेकिन इस जमीन में किसी तरह का कोई रक्त पात ना हो, इसलिए दोनों खांदान के लोगों ने आपस में समझोता किया, और ये तेवहार मिलकर मनाते हैं, बस यही कहानी है, यह कहानी है, कहानी नहीं, बक्वाज है, बस बस, जये अंजनी माता, हनुमान के भक्त हो, जिन्दिगी में कितना उखाड पाए हो, प किसी फेल हो, बड़ा आये लव करने वाले, यह बताओ काम क्या करते हो, कॉफी डे में काम करता हूं, सर, कॉफी डे में, सप्लायर, बरतन, हां, ए सुन लिया न, तीन सो घर वाला बड़ा खांदान है हमारा, इस सामराज्य का दामाद बनने वाला, कॉफी सप्लायर बरतन घिसने वाला है, अपनी बेटी की शादी मैं इससे नहीं होने दूगा, और नहीं इसके साथ मैं खाना खाऊँगा, कोई भी खाना नहीं खाएगा, यही लड़का मिला था इसे, चलो सब यहां से, I'm sorry, कोई बात नहीं, हम किसी की इज़त करें या ना करें, लेकिन खाने की इज़त तो हमेशा करने ही चाहिए, दुनिया में हर इंसान कमाता है, तो किस लिए कमाता है, खाने के लिए ही ना, नो प्रॉब्लम, तुम खाओ न, तुमने अपने लवर को फोन किया था, हाँ? कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ है करें अज़िए यहां हुआ है करेंट आइए और यहां है यहां हुआ है यह में डवन डवल्न यह जा जीते का वहीं पाल की उठाएगा अहो जो चोड़ना नहीं से अब कि अब्सक्राइब कि अब्सक्राइब इस देखा तुम्हें पर बब्सक्राइब भुई क sudah बाध पसका द지는 हम ow दूख भा प्पलिवा What रोशब सबक्राइध खाना खाते समय मैंने अपका बहुत दिल दुखाया मुझे माफ कर दो ससर जी ने मुझे बहुत नाटा कोई बात मुझे हरा ने ओना कोई नहीं है कोई तो सामने आए कोई है जो इसे हरा सकता है अगर है सामने आए यह राजा खांदान का कारिक्रम है ऐसे कारिक्रम में तुम फटे वे कपड़े पहन करायो हाँ हराएगा हराएगा तुमसे तुमसे अब तेरी खायर नहीं हाँ तुझे धूल चटाने के लिए मेरा यह सिंग हा रहा है सिर्फ मेरे खांदान की लड़की से प्यार करने से कुछ नहीं होगा इस घर का मान सम्मान भी तुझे बचाना होगा अगर तुम जाकर उससे नहीं लड़ोगे तो मेरे ससुर्जी की इजट चली जाएगी और उन्हें अपनी इजट जान से भी प्यारी है अब जाओ बली कहा मैं लड़ूंगा आपकी इजट बचाओंगा आजमाओ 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 चिंदा मत कीजिए ससुर्जी वह जीतेगा कि अरे डरा क्यों रहे यार कोई तो दर्मादा खोनू अरे के बार यार नहोंता हो ना तूहीं जीतेगा अरा ममें बचाओ अरे बच्ची भी जागें क्या है आप अब अब बहुता है अब भागवान को हमारे गाम वाले उठाए ऐसा चाहती हूं मिश्डल् सूरेश भाकतेवाय वांसूननाय नह जर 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 चे नार सिंहा आप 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 बजारे नगाड़ा बजारे नगाड़ा बढ़ो बढ़ो से बढ़ो बढ़ो जे माचुनननन्ट माचुनन कर दो, हाजाँ! कुई है को इसे हराने की हिम्मत रखता है कि अरता है है यह हमारा अमरितेशवार स्वामी का मंदेल है हुँ यह क्या यहां कोई नया खेल शुरू होने वाला है क्या यह भी एक नया ख्याल है गेम के बारे में शादी का प्रोग्राम चल रहा होगा क्या कहां मंगनी किसकी मंगनी है आपकी तो आपकी और यह क्या पूछ कर रखी है यह पागल हो गया सब मिलकर मुझे सूली पर चाड़ाना चाहिए था कि तुम लोग कुछ ना कुछ तो मिस्टेक करने वाले हो नया कपड़ा पहना दिया और त्योहर है रिवासे ऐसा बोलकर बिल्ट अपने रहे हो क्या है तुम लोगों से बात करके कोई फाइदा नहीं है पहले उस लड़की को ढूड़ना होगा मैं बाद में मिलती हूं अरे तुम भी मुझ पर क्या अन्याय ढा रही हो ताजमेल बनाने वाले के हाथ काटने जैसा लग रहा है तुम्हारे प्यार की हेल्प करने के लिए आया था मैं देखा जाए तो अपनी मंगनी का नाम सुनते यह मुझे अभी नहीं करनी जिद करके दरवासा बन करके कुंडी लगा कर रो रोकर बेहाल होने की बजाए उल्टा इस तरह श्रिंगार करके मेरे सामने कड़ी हो लड़का तो बुद्धू है लगता है बली का बखरा बन गया है तुम तो मुझे बसाना चाहती हो ना लेकिन मेरे तैयार होने का कोई सीन नहीं है किसी दूसरे की प्रापर्टी का मैं की ओनर बन जा हूं मैं तो अल्डरी एंगेज हो चुका हूं यह रहां इंगेजमेंट रिंग अगर चाह तो यह सारे सवाल मुझे तुमसे पूछने हैं यह बताओ तुम्हारी पहले ही एंगेजमेंट हो चुकी है तो ऐसा ड्रेस पहन कमाल करती हो हर बात पर कर लोंगी सुसाइट कर लोंगी ऐसा बोलती रहती है तुम से बात करके कोई वाइदा नहीं है मैं दादाजी से जाके बात करता हूं कमाले बात-बात पर रोने लग जाती है एक काहां जा रहे हो हमसे पूछे बिना एंगेजमेंट रखेंगे तो मैं कर लूंगा क्या कैसे नहीं करोंगे शादी के लिए मान गया यहीं बड़ी बात है अब क्या सब कुछ हम तुमसे जूट बोल रहा है क्या हुआ बेटा कुछ नहीं सर पूछे बिना मंगनी इसलिए मैंने बेटा आज का दिन बहुत अच्छा है मुहूरत अच्छा है ऐसा पंडित जी ने हमें बताया सब ठीक हो जाएगा तुम बिल्कुल चिंता मत करो जाओ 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 अगर अभी मैं गुसा हो जाओंगा तो तुम्हें प्राब्लम हो जाएगी अब तक जो भी कियाना वो साब व्यर्थ हो जाएगा इसलिए अभी अंगुठी बदल दी तो शादी तो नहीं हो जाएगी ना इसलिए तुम भी दिल में कुछ मत रखो और मैं दिल में कुछ नहीं जाते वक्त में देदूंगा वह आएगा तो उसे दे दे ना मो agora으면서 सिर्फ एक रिवाद से होने वाले शाधी पी डूट जाती है तो सिर्फ एक लिए की वज़ेसां और उसकती है जब दिल से दिल मिलते है तोहेर रियल ओती है हई हह अप्पाजी की पूती के मंगने के खुशी में बेटा ये इस मंदिर का पुराना रिती रिवाद है इस नंदी के बीच से स्वामी का दर्शन किया तो जिन्दगी बर खुश रहोगे ऐसे इस मंदिर की बर्शो से माननेता है अगर ये सब मेरी लबर को पता चल गया तो पता नहीं वो कितनी नाराज हो जाएगी कि बालो जाएगी बालोगी कि बालोगी झालोगी कि अजूारी कि भालोगी कि दोरी बेटी मेम्स आपकी फ्रेंड तूले का नाम सूरिया है मैंडम है नमस्ते क्या है यह मैं जो चाहती हूं तुझे भी वही चाहिए हां मैं क्या करो तुम जो भी चाहते हूं वो मुझे भी सूट करता है हाँ हाँ कुंग्राट्स कि अब अच्छा है अब ही रामायन शुरू होने वाला है और मुझे यहां बैठकर महाबारत देखना पड़ रहा है यह भी आ गई कैसे समझाओ इसे तुम खुश हो नहीं यह पूछ रही हूं मन चाहिए चीज मिलेगी तो खुश कैसे नहीं होगी जब कॉलेज में थी तब बिना पूछे मेरी बुक्स लो जाती थी सिर्फ बुक्स ही है यह सोचकर मैंने जाने दिया मेरी पसंद की हुई सा अचा फ्रेंड है कोई बात नहीं पहन कर दे देगी पर अब तो तुमने हद ही कर दी मेरे ही बॉइफ्रेंड को पचा कर उससे इंगेजमेंट करके तुम उसे महा भारत दिखा रही हूं खोश क्यों नहीं होगी मुझे बता दिया होता तो मैं इंगेजमेंट नहीं करती पर कोई बात नहीं तुम्हें तो आदत है ना मेरी पसंद की हुई चीजों को लेने की चीज मैं चीज हूँ वो अभी और क्या-क्या सुनना पड़ेगा तुम दोने में प्यार कैसे हुँ है अपनी लव स्टोरिय तुम्हारी लव स्टोरी पुछी तो तुम्हें मैंने जो बूलो वह क्यों बताया और क्यों मुझे इस तरह फंसा रही हो आज तक फ्रेंशिप के नाम पर सब्सक्राइब करती आई चलो आज इससे भी तुम्हें दे देती हूं तुम खुश हो तो गौरी यह भी बेबी बेबी आर्यू क्राइब पर प्रशान हो रही थी मैं सब बता दूगा ना तो तुम समझ जाओगी मैं सबकुछ समझ चुकी हम पदाने की ज़रत नहीं आमिज आने का बाहना करना कर के मुझे इंगेजमेंट कर ली नोह शुट चुट का करके मैंने बॉल ट्राइग किया था लेकिन मुझे तुम्हारा नंबर भी तो याद निया नंबर चूटे कहीं कितनी मुश्किलों से अपने घरवालों को मनाया था और तुमने मेरी प्यार से पहना आई हुई देखो ऐसा कुछ भी नहीं है ऐसा बैसा मैं कुछ नहीं जानती हमारे बीच सब कर अब श्यादी कर खुशी जरो अब यह तुमारी इसक्रेटर देन फ्रेंशिप स्यादी कर आई था यह तुम्हारी इस्ट को होलसेल में जाकर बेच दूगी जैसा मेरे साथ हुआ ना था नहीं होना चाहिए अर्य मैं जानल मालों को बलाउंगी पूरी दुनिया को बदा दूंगी बैठो बैठो गवरी बैठो बैठो ने था रिए अरे आसमान में ये ल अक्षेत्र किन रही हो अरे कुछ तो बोलो मेरी लाइफ कहते हैं उसके साथ क्या बात कर रहे हैं मेरे साथ बात कर मैं बैठी हुना तेरे सामने एपने मेरे आएज कर दो एपेश्टिन अंगेजमें इसके साथ यह बता मुझे लोफर कर रहे हैं लोगता यह तो गलत भात है गौरी होने वाले पती को ऐसे नहीं बोला कर तो और एप्षिट्टी तो पती ने यह बहा रहा है लग यू गवरी अज लग यू तू हैंसिका ए यह चोट दोट टच में जाट गोरी तुम्हें कैसे सजाना है यह मैं बहुत अच्छे से जानता हो अच्छे से जानता हूं अच्छे से जानता हूं वजण वन तुम जीतर हो मेरे सामने तुमने इसे किस किया जब मैं नहीं रहोगी था नहीं क्या तुम नीचे बठे तो इसे दे दिया अच्छे अच्छे एटो में नीज चनल वालोंको बिलाओंगी हाई गौरी गुड मॉनिंग अरे बैग लेकर कहा जा रही हो गाउ जा रही हो अरे त्योहार हो जाने दो दोनों साथ में चलते हैं तुम यहां पर रहो तुम्हारे ससुर का गर है मेरा नहीं यह बहुत ज्यादा हो रहा है इस खेल को फूल स्टॉप लगा और आओ मेरे साथ अरे तेरी तुम्हारे लव कि मेरे साथ यह सब क्या है यह क्या कर रही हो तुम्हारे लव कि मेरा लव करना यहां प्र मेरा विखांड़ सो रही थी तो यह मुझे बचा कर यहाँ लेया है संजे के मुंबे से आते ही मैं उसके साथ चली जाओंगे अब सुन लिया ना समझ गई ना और अब तो मुझ पर यकिन आ गया ना और मैं तुम्हें चोड़कर कहीं नहीं जा सकता यह पता चल गया ना अरे हंसी का तुम्हारे लवर को फोन लगाओ मैं बात करूंगा क्या करना चाहती हो तुम किसी दूसरे से प्यार करती हो तो फिर इसके साथ मंगनी क्यों कि तुमने उस खांदान में आखिर संजे नाब का लड़का कौन है तुजरा बता मुझे तुम इतना जूट क्यों बोल रही हो बता बता मुझे मारो दादी और जोर से मारो हाँ मैंने सब छूट बोला है मैं किसी को नहीं चाहते हूं मैं जान बूच कर नाटक करके इसे यहां लेकर आई हूँ मगर मेरे लिए नहीं आप लोगों के लिए इसे आप लोग क्या समझ रहे हैं यह आपके बेटे का बेटा आपका होता है विचे सिम्मा रुद्रप्रताब जी का इकलौता बेटा सुर्य रुद्रप्रताब यकिन नहीं हो रहा है ना दाधी मैंने पहली बारे से इसके इंगेज Bl CE में बीने खाता इसके मातापिता की बाते मेंने सुन ली थी सिंघ खांधान कितना बड़ा है जानती हो इतने बड़े खांदान का लड़का है यह, उन लोगों को बिना कुछ बताये, तुम यह मंगनी कर रहे हो, यह बात मुझे बिल्कुल ठीक नहीं लग रही है आपको मैं हजार बार कह चुकी हूँ, ऐसी बाते मत कीजिए, वो मेरा ही बेटा है मैं इनके घर गई थी, वहां बुआ का फोटो भी देखा, इसके मा के साथ बात भेगी हाँ, वो मेरा सगा बेटा नहीं है, उस खांदान का बेटा है, जिस दिन उसकी मा ने उसे मेरे हवाले किया था, उसी दिन से वो मेरा बेटा है, मेरा अपना बेटा है मैं अपनी मर्जी से उसे नहीं भेजूगी, अगर वो चाहे, तो तुम उसे ले जा सकती हो, रोज उस फोटो के सामने आप शबरी के तरह इंतजार करती है ना, अब वापस आने के लिए आपका बेटा नहीं रहा हूँ, इसलिए मैं आपके पोते को लाई हूँ, इसके पि जब यह प्यार करने वालों को मिलाने के लिए रिस्ख ले सकता है तो अपने लोगों को मिलाने के लिए भी रिस्क लेगा, और यही करने के लिए मैं इसलिए यहाल आई हूँ, यह ऐसा जरूर करेज़ा दाइदी मुझे बहुत बड़े गलती हुई है मारो मुझे मारो मुझे गलती हुई है मा बहुत बड़े गलती हुई है मुझे माफ कर दो मा अब उस गलती को मैं ही सही करूँगा और अगर मैं ये काम नहीं कर पाया मा तुम मेरा बेटा आकर करेगा सुर्या रुको मेरी बात तो सुर्या तुम चाहो तो यहीं रुको मैं तो जाऊँगा सुर्या ने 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 लाइफ में जितने भी लोग मिले सारे के सारे फसाने वाली मिले ची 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 क्या कर्मे मेरा अँटी एक मिनिट सुर्या तुम्हारे माघा फोन है हेलो सुर्या मुझे पाफ कर दे बेटा इतने दिनों तक तुछसे जूट चपाने के लिए वो लड़की जो भी कह रही है वो समसच है तु उसी कांदान का मेरा है मैं तुझे वहां नहीं वेजना चाहती थी बेटा तेरी तक्दीर खुद तुझे वहां लेकर गई है अब तुझे अपने पिता का एहसान चुकाना है अगले चार दिन तक तु उस पिता का बेटा बनकर जी उस दादी का पोता बनकर जी नहोगा बेटा उस स्वंश का उत्तराधिकारी बनकर जी उन दोनों परिवार को एक करते बेटा अब तेरे बाहर रहने का सिर्फ एक उदेश है यही तेरा करताव्य है और तुझे ये पूरा करना ही होगा बेटा अन्सिका जी मुझे अपने घर में लेकर चलो अन्सिका बाहर को अगर आप खामोश रहेंगे तो कैसे होगा उन लोगों ने मंदिर की जमीन भी नहीं छोड़ी आप कुछ तो कीजिये मालिक कम से कम उनसे बात तो कीजिये ठीक है बहुत-बहुत धन्यवाद मालिक चलो भाई मैं हॉस्पिटल से बोल रहा हूँ दादा जी हॉस्पिटल में है हां मा यहां से वहां तक जो भी जाओ मा दादा जी हॉस्पिटल में है बेटा हां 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 ह मैं और दादाजी उन लोगों से मिलने के लिए गएठे और आज जमिंदार किसी से भी नहीं मिलने वाले हैं अरे मालिक मेरी वज़े से आपको आना पड़ा मैं बहुत शर्मिंदा हूं मुझे माफ कर दीजिए कितनी बार कह चुका हूं कि हमारे रास्ते में मत आया करो आज आपका टाइम खत्म हुआ का मिलेगा वहां उनके गांबते वहार है वहीं पर होगा वह इस शक्ती पीट में बैटकर सर पे हल्दी का पानी डार कर मन में जो भी मनत मांगेंगे तो देवी उसे पूरा कर देती है देवी मा आज तक मैंने आपसे कुछ भी नहीं मांगा इतने सालों बाद मेरे एक दादा है ये मुझे पता चला उनके प्राणों की रक्षा करना बस यही इच्छा है कुष्टी में जीत किया तो सारी दुनिया जीत जाएगा इस बात के भ्रम मैं मत जी किसी आदमी से पंगा लेने से पहले वो आदमी कौन है कहां कहां है उसका खांदान क्या है ये जानने जरूरी होता है पूरे गाउं वाले हमें शेर खांदान कहकर बुलाते हैं सालों से हम लोग यहां पर राज करते आ रहे हैं पूरे गाउं में हमारे सामने कोई खड़ा नहीं हो सकता इतना ही नहीं पूरे राज में तुझा कर किसी से भ पताना पड़ता है लेकिन मुझे देखते ही लोग समझ जाते हैं चीते के पास तेजी होती है शेर के पास गंभीरता होती है सिंग के पास गर्जना होती है लेकिन सूरिया के पास तीनों चीज़ें हैं मेरे गाओं में मुझे सोलजर कहते हैं अगर तु सोलजर तो बॉर्डर पर जा करके बंदूख चलाना अरे बेवकुफ रोज मा के बारे में सोचने वाला बेटा भी सोलजर है बेटे को देखने वाला पिता भी सोलजर है दादा दादी के बारे में सोचने वाला भी सोलजर है इतना ही क्यों हर दिन हर पल अन्याई के विरुध लड़ने वाला हर इंसान भी तो सोलजर ही है मैं सोची रहा था कि बॉर्डर पर जाने वाले इंसान को भगवान ने यहां पर काई को छोड़ दिया डिसाइड हो गया है मुझे तो बस युद्ध करना है चाहे वहां हो या फिर यहां पर अब तू तयार हो जा बेटा तू ही पाकिस्तान मैं हूँ हिंदुस्तान बॉर्डर तुम पार मत करना मैं ही पार करूँगा गाहे पार पार भुम करूण औाelf तूभर तूपलगा पार तूच मैं ही च्टषा पार करूफर तूछ टुम को स्तान वां प्टश उल्летसान पार कना मीश पर रirdसूपङ्धा जड़को जटे है यह झांसान पारओ ज़े यह स्तान झाल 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 लाइफ में सब को बर्थ डेट तो याद रहती है लेकिन किसी को डेथ डेट पता नहीं होती लेकिन तेरी डेथ डेट मैं बताता हो जब तक वो सांस लेते रहेंगे तब तक तेरे जान की वैलीडिटी है जिन्दा रहोगे तो कही और भी प्रपर्टी बना पाओगे ये जमीन के पेपर किसानों को दे दो कुष्टी में हवारे आदमी को हराने के बाद यूसे खत्म कर देना चाहिए था उसे चोड़कर बहुत बड़ी गलती हुई इसको मारा उसने उसकी इतनी हिम्मत हो गई है शेर खांदान का नाम सुनते लोग ड़ने लगते हैं सब लोग अपना सर नीचे करके बात करते हैं उसने स्थर उठाने के हिम्मत कैसे की उसकी गर्दन काटकर अगर इस दरवाजय पर उसकी गर्दन नहीं टाएंगी तो मैं शेर खांदान का बेटा नहीं आजाओ विक्रम हां त्योहार तक रुख जा उसकी मौत मैं भी देखना चाहता हूँ मेरे खांदान को बचाने के लिए तुम्हारे अंदर सारे गुण मौजूद हैं इसलिए मैंने अपनी पोती की शादे तुमसे करवाने का फैसला किया मगर तुमने सब के सामने मेरे खांदान को लज्जत कर दिया उस समय जो वह छोटी सी गलती हुई थी उसकी वज़े से आज तक दुखी हूँ अब फिर एक और गलती करके ऐसा मत करो कि मैं अपनी मौत तक दुखी रहूँ इतना ही रहने दो फिर कभी ऐसी गलती मत करना जो कल सुबा मैं यहां से चला जाओंगा एंबिशन चेंज दादाची निंग तो कहा है ना क्या क्या दियो बुजूर्ग इंसान है अगर गुस्से में दो बाते बोल दी तो एड़्जस करना होगा ना अरे क्या एड़्जस करना होगा प्रैक्टिकली जीना सीखो कितनी उम्र है तुमारी है ट्वेंटी फॉर पब बॉइफ्रेंड इस तरह से इंजॉय करती रहती है और तुम्हें देखो तो तुम दादी भाई इन सब को मिलाने में लगी हुई और तुम्हें इतना सीरियल की तरह और एक्टिंग करने की कोई जरूरत नहीं है कैसी बात कर रहे हो तुम से प्यार किया है कोई गिफ् चलो ठीक है तुम कहती हो तो एक लास ट्राइब करते हैं बैठो अरे आओ ना फ्रेंड्शिप में बहुत ही डीब डूबी होई हो क्या अब अच्छे काम के लिए तुम दोनों को त्याग करना होगा क्या करना है बताओ कुछ नहीं कल से चार दिनों तक तुम दोनों को मु करना पड़ता है प्यार से प्रॉब्लम स्टार्ट हुआ है तो प्यार से ही उसका एंड करना होगा यहां बेभी वो भी मेरे स्टाइल से अ कि अ इधर क्या है वह देख तारारी रूरू हां सिकाओ जिस पीट से वो जा रहा है लगता है आज तो उसे पटा ही लेगा नहीं गाओ की लड़किया बहुत स्ट्रॉंग होती है इतनी आसानी से नहीं पड़ती नहीं तु उसकी बारे में नहीं जानती वो बहुत स्मार्ट है से पटालेगा आँ जिख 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 कर रहा है मैंने आपको बाते मान जये जुरूररर नहीं ना ज्स रे लिए यह सारी बातें दिल पे मत लगाई है जमीन को बारिश चाहिए बारिश को फूल चाहिए और इस फूल को लड़की का हाथ चाहिए मैं आपकी हासी देखने के लिए बेताब हूँ सु स्वीट मैंने कहा था ना वो से अपने डायलोग से पटा ही लेगा तैंक यू जानू यह यह कमर बंद बहुत अच्छा है जुमका भी तैंक यू लक्ष्मी के जैसी दिखती हो अचुडिया अरे वो तो सूपब है सूपब सूपब बहुत तैंक यू ओकी बाई कल में गाउं के माहर बाढ़ के बीछे तुम्हारा अनिसार करूंगी इसकी तो इसे तुम्हें क्या है क्या है फ्रेंड्शिप इस बेटर दन एवरिधिंग चल लेंगा दुपट्टा छोड़ कर यह सिधा चुड़िदार में आ गई गाउं की लड़की है तुने का ता स्ल लेट आगे सोचकर है थोड़ा चल दी आ गई अच्छा अच्छा सॉरी हां थांक्यू आपसे पात कहनी है हां बोलो ना अच्छली हां अच्छली मैं आपको फर्स ताइम देखा ता मुझे आपकी स्माइल बहुत अच्छी लगी थी सेकेंड टाइम मिलने के बाद मुझे लने के बात मुझे आप अपने तो कम्प्लीट्ली मुझे इंप्रेस कर दिया खाना-खाना चाहती हूँ पर लूग ही नहीं को अच्छा तो लगता है आप पर मेरे पे मेरा देल आ वहां वह लोग उस पत्थर पर अपने प्यार मेरी तरफ से आपको एक चूट इसे पट्टा लिया तुम्होरे खांदान को मिलाने के चक्कर में मेरी लाइफ बरबाद हो गए यार वाव सो क्यूट अब बुरा ना माने तो क्या मैपको एक बर हग कर सकती हूं पीज कड़क से पकड़ना हूं यहीं मेरा इकलोता लड़का है एलल भी पड़ा है हम तो बस इतना चाहते हैं कि अच्छे से खांदान से हमें बहुं मिल जाए हम जानते हैं आपका दिल बहुत बड़ा है बस आप अपनी पोती की चादी हमारे बेटे से करवा दीगे लड़की तो देख लो खै उन्ट के विए कि लड़की का नाम बहुत अच्छा है पूछ लिए रहा नाम मंगल दाइक नाम है यह तो गुरु बल टारा बल चंदर बल सब बहुत अच्छे हां बाच्छे करने ने के लिए अज सबसे कि हमारा खान्नान किसी गुरू की बात को अस्विकार नहीं करता है हमारी तरफ से हाँ क्या लड़की है इतना हज्ञन के लिए बोलती है और इतनी देर लगा दिती एसा निकलेगा मैंने कभी सोचा भी नहीं था थो के बस गां अब तक जो हुआ सो हुआ अब उसे थपन मार दो पर यह है कहां वहां चल वह हुआ वाह खुर अर्जंट नी लिए बोलती हो और बात में खुर्द लेट हो जाती यो बताओ क्या है पर्फ किया है यह यह क्या बतानी यह मुझे डाटना मत मुझे डाटना वाटना नहीं आता है बोलो शवर्ड करने का सिफ नाटक किया था बस आयज़ अर्यूस रहें तो कोई मैं प्रशान भेंडारी है मैं पिछले तीन साल से इसे प्यार करता हूं मैं इसका लवर मैं क्या खाली जोकर हूं मुझे क्यों ऐसे फूल बनाया मैं तो कितनी आशा के साथ आया था सब आउट हो गया तु सच करहें यह कहीं तो कहीं तो है और तो मुझे तो डाउट है आच अछिली आपने एस दो काँ था है अ क्या कहा कौंसेट काया भूलत पसंद है कोई पीया क्या अ Kind क्या कनेक्शन और नाटक करें भाग जाऊंगी सोचैंगे कि में भाग गई हो और बात में इसके साथ गाग जाऊंगी तम लाव अप मेरे लाव भी आइड ने अब इनके साथ इंगेजमेंट हो गई है अब हम दोनों भाग गए तो मेरे घरवाले चान ले लेंगे और ऐसा कोई भी नहीं है जो हमारी है तो फिर तुम हमारी हेल्प कर दो ना प्लीस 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 जाओ यहां से एक लड़के पर डाउट किया अम सॉरी भगवां जी साथ चन्मों तक इसे ही मेरे पती बनाना अच्छे ठीक है अब तुम दोनों जैसा मैं बोलता हूं वैजा ही करना सावे साव वाव क्या ड्रस है इस ड्रस में बिलकुल फिल्म स्टार लग रहा है मैं आपको ऐसी बहुत साइट दिलवादूगा मेरे पास बहुत पैसा है मालिक आप बिलकुल चिंता मालिक लक्ष्मी कहीं दिखा नहीं दे रही उनके कमरे में से यह चिट्टी अर्य तीनों भाईयों ने मेरा जरा भी साथ नहीं दिया लेकिन उस इंख कहांडान वाले सूरिया ने मेरा साथ दिया मैं तो सी अधिया पक्से चानी करूंगे लक्ष्मी बिक्राम कुछ करो ना अबली कखी राओ ना इस घाली को भी खराब होना था अक कोई चाना हारी है रोख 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 करने में आप ए परहँ पहिंड़ है पहाया कौन है यह मैं इस लड़के से प्यार करती हूँ मुझे वो लड़का बिल्कुल भी वैसे नहीं है बैया पेरी पहन से शादी करने की तरी हिम्मत कैसे हुई तो इसे कैसे भाई हो तुम से तो अच्छा वन सिंग कांदान वाला लड़का है बैया 25 साल पहले उसके भाई ने एक अजांची को चाहने वाली उसकी बहन के साथ आगे पीछे कुछ भी सोचे मिना उनकी शादी करवा दी थी और तुम हो की अपनी ही बहन के सामने उसकी प्यार का खून करने जा रहे हो कैसे भाई हो तुम चीक शारम आती है मुझे तुम पर अकर भागना चाहती है तो भाग जा मुझे गुस्सा है तो मुझे थपटी मुझे मुझे थपटा मार दे मगर ऐसी बाते मुझे foremost कः मिझे से तु जाती मेरी बेहन मुझे बहुत प्यारी मुझे लिए umas की म patrons जातेम साय साथ दो इससे शादी करना यहार देख तुम को सग्हार रखना आ हां रखो डाट रखो था डार अधिर ओट द्राइब चंदो को फॉन कार लक्षमी घर में चिठी रखकर भाग गई है वो सिंग खांदान वाला सूरिया नसिम्मा स्वामे के मंदिर में उन दोनों की शाधी करवा रहा है कि रुको काड़ी पीशे लो फास्ट कैसी आइडिया दी तुमने अगर थोड़ी भी देर हो जाती तो हमारी जान तरी जाती पता है तुम्हें चाहने वालों के साथ लाइफ लॉंग जीना चाहते हो तो जान को खत्रे में डालना ही पड़ता है पता है ना यह क्या था माद जी भगवान के समने इसा मुख क्यों बना रहे आप उसकानदान का रक्षक बोल रहे थे लेकिन वो हमारी जान लेने पर तुला है पर हुआ क्या वो लड़का सूरिया शेर खांधान की लड़की को ले जाकर करके एक लड़के से शादी करवा रहा है कर दो कर दो को ऊहा है गलती की, बहुत बड़ी गलती की, तुने शेर की मान में हाथ डाल के अपनी मौल्ट को बुलावा दिया है गलत किया, मुझसे पंगा लेकर तुम लोगों ने बहुत गलत किया है किसके सामने खड़े रहकर बात कर रहे हो ये पता भी है मैं सूर्या हूँ, फ्रेंड्स मुझे सोल्जर कहते हैं और लोग मुझे लोकल लीडर कहे के बुलाते हैं इस मिट्टी में कदम रखने के बाद, इस सिम्हा खांदान की सीड़ी चड़ने के बाद मुझे पता चला कि मैं कौन हूँ विजय सिम्हा रुद्र प्रताप जी का एक ही पुत्र वन एन उनली सन सूर्या रुद्र प्रताप क्यों? नाम सुनते गुस्सा बहुत बढ़ गया क्या? या फिर अंदर से खून उबनने लग गया? मुझे इसी जगह पर मारना चाहते हो ना? रहे, बस बहुत हो गया मर कर पच्चीस साल पूरे होने के बाद भी लोगों द्वारा रखा हुआ मेरे पिताजी पर का प्यार और सम्मान कम नहीं हुआ और उनके नाम की वैल्यू भी कम नहीं हुई और तुम लोग बदला लेने के लिए मर रहे हो इसी जगा इसी पल ये डिसाइड हो जाएगा युद्ध को रुखवाने के लिए युद्ध करना होगा तो फिर आओ गाओं के बीच नहीं, थोड़े लोगों के बीच नहीं खांदान खांदान के बीच नहीं ये युद्ध तुम्हारे और मेरे बीच का है आजाओ, शेर पाले हैं, तीन तीन शेर पाले हैं तो आजाओ बहुत बोलते रहते हो ना, भेजो तुम्हारे पोतों को एक साथ भेजो, सिम्हा वेटेंग कर दो इसे बोटी बोटी कर दो इसकी आओ ये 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 आजाओ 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 प्रुदी गळासाँ भालिसोनौ शुट रक्षकने इवाडे नोडो अट्वाद्वाना दिंकरीसोनौ आजाओ आजाओ वपष्यकने इवाडे नोडो अट्वक्ष केज्वाडे नोडो आजाओ आजाओ आजाि प्रीमे इवाडो ृव झालिम्साद के डिछने कि ऺatterी बंदज में अरिताती से बालिता यहांकास गंदे मारो लेकिन पीछे से नहीं मारो अगर मारना है तो आगे से मारो अगर मारना है तो फिर दिल पर मारो मुझे दिल पर मारना पसंद है आरे मारो माँ भाया भाया वह मेरा पूत है भाया मेरे आधियुम्र आपको मिल जाए यही मेरे इच्छा है भाया सेसुर जी इसका नाम निर्मला है मेरी खास दोस्त क्यों रुक गए मारने को नहीं हो रहा है ना क्यों बहन के प्यार ने और मम्ता ने आपके हाथ बांध दिये क्या 25 सालों से नहीं सुना आपकी बहन की आवाज में इतनी ताकत है तो 25 साल साथ में रहने वाली मेरे पिता जी की बहन की आवाज में कितनी ताकत होगी इसका अंदाजा भी है रुक क्यों गए बहन अगर प्यारी है तो ऐसा लगेगा उस दिन वो मरने जा रही थी तो मेरी बहन की जान मेरे लिए मुख्य है ऐसा मेरे पिता जी को लगाओगा उस दिन चाहे मैं रहू या फिर आप रही है वो बहन के बारे में ही सोचेगा एक बहन का प्यार अपने भाई के लिए बहुत एहमियत रखता है चाहे कितने भी युग बदल कियों न जाए बहन बहन होती है उस दिन मेरे पिता जी का किया हुआ अगर गलत था तो आज आपकी पोती जो कर रही है वो भी गलत है आपके पोती को भगाने में मैंने मदद की है तो इनको भी मारना होगा सब को मार डालिए यह मारिए मुझे मारिए यह मारिए मुझे रुक जाओ 25 सालों से अब-तक तुमहारा गुस्ता थंडा नहीं हुआ क्या मेरा पोता है मेरा पोता है उसे मारना चाते हो तो मुझे मारो मुझे मारो आव मुझे मारो मुझे मुझे मैं इतना क्रूर हूँ मैं इतना मैं इतना क्रूर हूँ जी जा जी इतने दिनों तक मैं अंदकार में था तुम्हारे पोते ने मेरी आखे खोल दी मुझे माफ कर दो जी मैंने अपना वादा निभाया मैं आपका ही बेटा हूना लेकिन मेरी आपको जरूरत नहीं ना मेरी जरूरत नहीं है नहीं चाहिए ना अपकी समद के बेटा आज भी तुम मेरा ही बेटा है कृष्णा को देवकी ने जनम दिया है अरे अश्वद्वारे पाला है मेरा बेटा है अरे जैब देखो तब तुम जै जै बोलते हो अरे आज तो इनके लिए एक बार जै बोलो दोनों खांदानों के मिलने की खुशी में जै दो खांदान मिल गया रिष्टा भी एक हो गया अलग अलग अरपित होने वाला अब एक होकर उस नर्सिम्ह स्वामी पर अरपित हो रहा है यह सब हो जाने के बाद अगर आपको लगता है कि उसकी लाइफ में आप कोई सर्प्राइज नहीं है तो ऐसा मत सूचिए एक सर्प के इंदर चला गया है आप यहां क्या कर रही हो मैं सुसाइड करना चाहते हूं फिर से सुसाइड वो क्यों इस बार मुझे सच्ची में प्यार हुआ है किस से प्यार हो गया हां तुम से अपने आपी रफोन लगा हमारे लोगों को छोड़ने को बौल अभी क्या वह प्लीज बॉस्त आफ ने चुका वो मैंने सोचा मैं पुलीस की नौकरी से रिजाइन करना चाहता हूं आप जो कहेंगे वही एक्जाम भी दूगा तो जाहिसी बात है राजा की जिन्दगी जीऊंगा इस वक्त ऐसी बाते क्यों कर रहे हो मेरी बेटी को बचाओ चला की मत भाना तुम कुछ करो मैंने तो यह बुके ले लिया अब चाकु से कैसे बचाना वह आप सोचे है यहां कोई खेल चल रहा है क्या डेक तो जानता है मेरे को चल्दी से कॉल कर नहीं तो इसका नर्स काट कर इससे मार कर तेरे सामने फिकूंगा इससे हैं मुंबई म कर दो बाता है क्यों कर दो जूह म Flowers स्यूँ मेरे कर दो भाहर है Chay है झाल्षू करते हैं वह राख राख भाख भाख पार्वा जब दो कर दो तर्स प्रफेक्ट अच्छा अब दो अब दो भी बिल्कुल भी तो वी तो आख चाहिए हैं? मिस्टर बोस आपने क्या सोचा था कि आपसे कोई सवाल नहीं पुछेगा ऐसा नहीं है मैडम उस आदमी पर बारा मर्टर केस थे यॉर सस्पेंड़ मेरी माँ मेरा प्यार मेरी नौकरी इन सब को मुझसे दूर हुए पांच साल हो गए मंदिर का दर्वाज़ बंद कर दिया तो भगवान सोते रहेंगे क्या लोगों की रक्षा करना उनका काम है न वैसे ही मैं ड्यूटी पर नहीं हूँ ऐसा बाहर पता होने के बाद भी मेरी गन मेरे बड़े अधिकारियों के आदेश का इंतजार करती है हलो हाई मिस्टर बोस कैसे हो फाइन सर दिल्ली में सेंटरल मिनिस्टर आपके बारे में पूछ रहे थे क्या बात है सर रामेश्वरम आइलेंड में एक रेप केस हुआ था आजाद नाम के एक बिहारी लड़के को अरेस्ट किया गया था पूछताज करने पर पता चला कि वो एक माहो इस्ट है तो यह जानकर पूरा पुलिस डिपाट्मेंट शॉक हो गया कि आखिर वो है कौन उसका बैक्गराउंड क्या है उसके साथ और कौन-कौन है उसका आगे का प्लैन क्या है तो क्या आप वापस से डूटी जाइन करके अपने इसाब से उससे पूछताज करना चाहोगे मिनिस्टर भी कुछ ऐसा ही चाहते है तुम्हारा क्या खयाल है बोस मैंने वापस शिकार करना शुरू कर दिया जिन्दगी में जो भी घटना सामने आती है उससे कोई ने कोई सबक जरूर मिलता है मगर ये केस मुझे सबक सिखाएगा ये जानने के लिए मैं बहुत सुख हूँ रामिश्वर में हंगामा मचाने वाली खबर एक स्कूल की बच्ची मंजुल नायक का रेप करके मडर करने वाले केस में कुछ दिन पहले गिरफतार किये गए आजाद से पुलिस ने एक बड़ी पूछताच की है इसे पता चला है कि वो बिहार के मावाधी घुरू का है इसे पुलिस को शौक लगा है पुलिस ने उसे तीन दिनों तक और अपनी कस्टडी में रखकर पूछताच आगे बढ़ाने के लिए अपने बड़े अधिकारियों से निवेदन किया है आशा है कि कुछ और भी चौकाने वाले तध्य सामने आएंगे हम अभी रामेश्वर पुलीस टेशन के बाहर खड़े हुए हैं मंचुलनाय की हत्या करने वाले मुझ्रिम आजाथों पुलीस इस वक बाहर ला रही है यहां पर महिला मंडल और दूसरे संग्धनों की महिलाओं की फीर लगी हुई है और उनकी डिमांड है कि इस सेफिस को सख से सख सदा में जाएए मेरा नाम मुवेश्टनायक है पालन पोशन इसी रामेशुरम में ही हुआ है मैं जाधा पड़ा लिखा नहीं हूँ मेरे पिताजी मुझे अच्छे से पढ़ाना चाहते थे जब मैं आठवी में था हार्ट अटेक से उनके मृत्यों हो गई जमीन जायदाद कुछ भी नहीं मेरे पिताजी की नाईकी एक दुकान थी उसी से अभी तक गुजारा कर रहा हूँ बहुत से लोग मेरी दुकान में आकर कटिंग शेविंग करवाके जाते हैं मैं ये सारा काम बहुत मन लगाके करता हूँ मेरे रिश्दारों ने लड़की देखकर मेरी शादी करवा दी मेरी बीवी ने एक प्यारी सी बच्ची को जनम दिया प्रसर्व के दरान उसके मृत्य हो गई उसके बाद मैं भी मरना चाहता था लेकिन मेरी प्यारी सी बच्ची मुझे देखकर मुस्कुरा रही थी उसकी मुख कोल कर मुस्कुरा रही थी मैं उसी के लिए जे रहा हूँ मन जुलनायक मन जुलनायक मेरी बेटी सुन्दर भी थी और प्यारी भी थी वो मेरी बेटी नहीं मेरी माँ थी काई पाप्यों ने मिलकर मेरी बेटी के इसनत लूटकर उसे प्रेज के उपर से समधर में बेखती आप मेरी प्यारी बेटी वेरी प्यारी वेरी, मैं विया, मैं विया, मैं विया, सब सहे तए कर्भा रहाओ कर दो, प्रूप्स कुर्णार की जड़ Day एज़! टोल जो. ए, जुटेए. ए, जुल, पुए. ए, जुटेए. आख सार. है, जुटेए. एंसा लगें, वाहं खोई खड़ा हुआ है. अब कराव अब कर दो ज़्यानि प्यार करता हुआ पत्रका देनी के लिए थो मेरे भाई की शादी होने वाली है कोई दिनी के लिए था सर मैं सच कह रहा हूं तेस्ट है लेहरों की आवाज पेड़ों के बीच में तो बड़ा रंगिला यार सज्च बता आघर कहा रहा है सज्च बता इसे रहां झाल रहा हैं मैं जूट निए बोल रहा है तो उसके साथ रंगड्य रिया अवन आना चाहरा था ना तो फिर क्या सूं के जा रहा अब नहीं सर हम सेच बोल रहे हैं सर हमारे यकीन कीजी प्लीज सर अचुटकर जानते हैं आपको धोका देखें आवार आपके साथ घूम लिए तु ऑलो तरही है कीन केरें और तु इसके ताँ किस केरें किसको वेखें कुछ सबस्टिया जी सर यॉप यह बढू प्रफूजर प्रफॉड जया जब से अज़ प्रफॉड़ जब से अज़ जब से अज़ है भी हम कि गार वैरेस टू ए वे जाली से चले आंतने चले जाल ए जाली से फिर याख के tarafा पॉप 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 यह जगे पर नहीं मिलेगा यह जगे अमारे लिए किसे ने कहा था मैंने सर यहां पर लड़कियों को लाते हूं क्या नहीं सर यहां कोई गलत लड़कियों बारे मैं जानता हूं वह बात नहीं है गाड़े में बठाव नहीं प्लीज जाल रहा है जब के फोन ले लो जी सर क्या सर एक छोटे बच्चे के बास उनका पैसा कर रहे हैं सर एक बास आजूँ एक बास बूदा में वह बास पुझ एक है सर आप इसका एंकाउंटर करने वाले हैं सर तो क्या हमारे बारे में जनने के बद हमें भी मार डालेंगे हमने वैन का वीडियो नहीं निकाला है सर वो जो बाइक में आ रहे है वो जूट बोल रहे है सर घर में बहुत सारा काम पड़ा है तुम लोग वापस जाकर क्या काम करोगे बोलो क्या काम करोगे अपनी प्रेलिका के सामें दूसरों का पेर पकड़कर जिंदगी की मांग रहे हैं मांद सम्मान नाम की चीज नहीं है क्या तुम्हारे अंदर इससे अच्छा है के मर जाओं मर्द नहीं हो तो यह लोग आखिर कर क्या सकते हैं गोली मारने के सिवा करते क्या यह हम क्या जानवार हैं डर्पोग मुँ बंद रख अपना मी तो मुझ तोड़ दूंगा तेरा पंद्र साल की लड़की का रेप करके नयाए और इंसाथ की बात कर रहा है हैं है ऐवान कहीं के तुम लोग दिए कतल ही नहीं करते हो कतल करके उसे खा भी जाते हो कातिल हो तुम लोग हैवान हो तुम लोग कहते हैं कातिल की मा, कातिल कहीं का मैंने कहा था ना सुंदर होगी, देखो देखो कैसी है, देखो सुरच, पिरी प्यारी बच्ची रूम नमर 12 के बिशन का डिस्चार्ज करना पेपर तयार करके रखना, नमस्ति विस हॉस्पितल, पेपर स्कैन कर दिये हैं, आपको दिखाँ, डॉक्तर, आपके लिए फोन है, पता नहीं किसका फोन है? मह, यहलो मह, यहलो के बचिशन करो, मह तुम्हारा दिमाख खराब हो गया है, मैं तुम्हारी मा नहीं हूँ इसलिए मैं पांस साल पहले तुमसे अलग हो गई थी मैंने कहा था ना आइंदा मुझे फोन मत करना कातिल कहीं के बीवी नहीं, बच्चा नहीं, सवाल पुछने वाला कोई नहीं है कानून को हाथ में लेकर जितने कतल करने हैं कर सकते हो यहां गरीब और बेचारी बहुत लोग हैं, सभी को मा डालो अपना खुसा शान्त कर लो मा, हाँ मैं कातिल हूँ हास्पिटल में ऑपरेशन के दोरान अगर पेशेंट मर जाया और डॉक्टर उसमें कातिल है तो हाँ फिर मैं भी कातिल हूँ अभी एक कतल करने के लिए मेरा मेश्वर माया हूँ एक पंद्रा साल की लड़की का रेप किया और उसका मर्डर करके उसे समंदर में भेग दिया अस गुनेगार से बात करेंगा मेरे पास टाइम नहीं है गोट तक जाने का टाइम नहीं है गन ही मेरी कोट है और गोली ही उसका फैसला है जो सजा उसे 15 सल के बाद मिलती मैं उसे 15 मिनट में दे दूँगा यही बहुत बड़ा फरक है समझी आप वाई दीड वे इंडेस्टेंड वाट आम ड्राइंग टूसे अभी भी आप नहीं समझ रही माँ क्योंकि मैं आपके आदत अच्छी तरह जानता हूँ आपके हॉस्पिटल में पैदा होने वाली बच्ची भवश्य में इस तरह के लोगों के हाथों में नहीं पैसे इसलिए मैं यह सब कर रहा हूँ समझी आप हेलो है चल्पाट, चल्पाट, मिना पीचे मुझे बाख आणे, वेटे, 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 वेटे वंदार! आणे, सुरू यहाँ चलूटकर बाग्ट उतकर बाग्ट उतकर बाग्ट ए उतकर बाग्ट बलोल गयो है खोजय आए अर बलोल बलोल आंए अगस आंए आईशा, आईशा! गोली नी मारी फिर भी गिर गया, पानी लेकर आउ पानी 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 पी पानी पी चल्ड ये तीन दिनों से खाना नहीं खाया सर इसलिए बेहोश हो गया सर आपके लिए को कॉल आ रहा है सर थोड़ा और पानी पिला ये सर है, हलो आप कौन बोल रहे है, साहब अभी थोड़ा बिजी है, खास काम है, बाद में फोन करी है मैं असिस्टेंट कमिशनर बोल रहा हूँ सर, हाँ बोली है सर, बोली है, क्या उस लड़के को गोली मार दिये सर, हम लोग गंस के साथ तयार है सर हरे तो तुम घबरा क्यों रहे हो, नौकरी में नए आए हो नहीं सर, 20 साल का एक्सपीरियेंस है सर अक्यूस्ट बेहश हो गया, इसलिए थोड़ी टेंशन है सर चलो अच्छा है, तुम लोगे काम करो मौरिशस के पी-म कलाम साहब की समाधी का दर्शन करने के लिए आज आ रहे हैं, समझ गए, समझ गए सर, समझ गए, तुम्हें समझाने से क्या फाइदा, यह ख़बर बोस को दे दो, उससे फोन दो, ओके सर, ओके, सर, हैंकाउंटर बाद में करने के लिए बोला है सर, उपर से फोन आ है, मौरिशस के प्र सुनो ना, मुझे चल्दी जाना होगा, तुम थरा शांत रहों, प्लीस, चुप रहों, चुप रहों, चुप रहों, चुप आज रहों, प्लीस, अंदर मोसे नाम का एक्वेटर हो, उससे कहो मÝा आयों और तुम लोग लोबी में बेट करो, ठीके सर, मेट जा कुछ खाओगे नहीं सर ठीक है नहीं सर कुछ नहीं चाहिए नाम क्या है वरून सर वाइश्नवी मिस्टर वरून यह तुम से प्यार करती है इसका मतलब यह नहीं है कि तुम इसे कहीं भी सुनसान जगे पर ले जाओ तो मैं पता है न ऐसे जगे पर कैसे हादसे हो सकते हैं हमारे देश में लाखों केश चल रहे हैं इस तरह के पुलीस सब के हिफाज़त करती है लेकिन वो सब के हिफाज़त कैसे करेगी ये तुम जैसे को सोचना है सबसे पहले इसके हिफाज़त करो उसके बाद सब कुछ वैसे सब लोग यह नहीं सोचते कि वहाँ पर कुछ बुरा होगा लेकिर अंजाने में फिर कुछ ऐसे हालाद बन जाते हैं कि बहुत बड़े हाथ से हो जाते हैं सोरी सर ठीक है इससे घर छोड़ने में कितना टाइम लगेगा सर वो दस पंदर मिड़ में आ जाओंगा चलो जाओ चलो ना चलो सर फोन सर कौन सा फोन हम सर दो इसमें तुमारे माबब का नंबर है है सर बताए वक्त पर आजाना तब तक यह फोन मेरे पास ही रहेगा ठीक है सर सर वाइक की जावी समाल के जाना जी सर एक्सक्यूज मी सर मैं मौसस आप पुलिस है ना कियो सर आप लोगों को कोई काम धंदा नहीं है कितने लोग पूछताच करेंगे मैं यहाप ए काम करता हूं सर आजाद अच्छा लड़का है अच्छा लड़का है बार-बार के रहा ह सिर्फ आदे घंटे में इन में से कोई एक गोली आजाद की जिंदगी खतम कर देगी है वाकए अगर तुमसे अच्छा इंसान मानते हो तो अपना फोन यहां रखकर यह फोन लेकर जाओ अपने फोन पर कॉल करो अगर मेरे सवालों का तुम सही जवाब दोगे तो इस गोल की ज़रूत नहीं पड़ेगी अरे भाई देर हो रही है अभी तक तुमने लंग्स त्यार नहीं किया जड़ी कर दो सर मोजेस बोल रहा हूं सर मैं आप पर ही भरोसा कर सकता हूं आज़ाद की जिन्दगी मैं कैसे भी बचाना चाहता हूं इसलिए आपको फोन करना हूं सर आज़ाद बहुत अच्छा बर कर सर उसे कैसे भी करके इस केस से बाहर निकाल लीचिये सर आजाद कैसे इसके इसके अंदर आया सर उसके गाओं के तीन लोग यहाँ पर पानी पुरी का धंदा करते थे उस सब के सब बहुत इमानदार थे सर कभी-कभी आजाद से मिलने आते थे एक दिन हफता वसूल करने आये लोकल गंडो के इन तीनों ने बहुत मारा था इसी बार में पुछताश करने के लिए पुलिस उन्हें उठा कर ले गई थी फिर आजाद के उपर रेपर मोडर का केस डाल दिया तब से आजाद के जिन्दगी बिल्कुल बरबाद हो गई सर उसके साथ बहुत गलत किया सर अब यो तीनों लड़के कहा है मैं नहीं जानता हूं सर जिस दिन घटना हुई उस दिन आजाद कहा था उस दिन पुरुणीमा थी सर होटल में बहुत भीड़ थी कस्टमर्स को समालना बहुत मुश्किल हो रहा था सर हमें आदा रहा है कि सर वाश्रूम तक जाने के फुरसक नहीं थी आजाद के बारे में और के जानते हो नौर्थ हिस्ट इंडिया में एक जगह है जहां पे बहुत सारे मावादी रहते हैं इसी छोटे गाउं में गरीग के घर पैदा हुआ था आजाद एक दिन मावादीयों की मदद करने के शक में पुलिस ने सारे गाउं में तोड़ फोड़ की और पूरे गाउं में आग लगा दी इन सब के बाद उसके पास कोई रास्ता नहीं था उसने अपने गर्वती बीवी को अपने मावादीयों में शामिल हो गया वहीं से उसके जिन्दगी मदद देशा च्छे महीनी के बच्चे को अपनी मा के पास छोड़कर आईशा भी आजाद के साथ मिलकर सरकार के खिलाफ लड़ाई लड़ने लगी थी आगे बनो सरकार के खिलाफ इस लड़ाई गी आजाद की वेवी उसके सामने ही तुलिस की गुली लड़ने से मर गई थी बीवी की मौत से उसे बहुत ही दुख होआ था वो बार बार ये कहता था जिससे हमें भी दुख होता था उसका दुख हमसे देखा नहीं जाता अगर एक अच्छा अधिकारी हो तो सव मावादियों की ज़रत नहीं होती अगर हमारे दर्द को जानने वाले अधिकारी हो तो मावादी ज़र शब्धी खत्म हो जाएगा इसलिए अपने बेटे को मावादी बनाने से अच्छा एक अच्छा सरकारी अधिकारी बनाना चाहता था उसे खूप पढ़ाना है ये बात उसकी बीवी हमेशा कहती थी अपने बेटे के लिए उसने अपने आपको सरेंडर कर दिया था मैंने यह सारी बात पुलिस को बता दिए थी सर लेकिन वो हमें धमकाते थे कि चुप चप यहां से चला जावरना तुझे भी अंदर कर देंगे मैं तीज सालों से बिजनस कर रहा हूं अब तक पूश्टाश करने गरी यह कोई पूलिस नहीं आई मोजेश की बात एकड़म सही है सर पूलिस ने मुझे भी डराया था उनके खिलाव करें तो हम यहां बिजनस नहीं कर पाएंगे आजाद को आप कैसे भी करके बचा लीजिए प्लीज सर देखता हूं मैं तू जा ठीक है हलो अभी कहां है तू क्या बात है एक ऐसी बात है जो कल हैडलाइन में आ सकती है पहले बैठ से निकल क्या बाते बोलो बिरला बोस अभी हमारे होटेल में आकर गया है क्या बख रहा हूँ मैं बख नहीं रहा हूँ ज्यान से सुनो आदा गंटे पहले आया था मोजेश ने उसको सब कुछ साफ साफ बता दिया था आजाद को बचाईये कुछ और नहीं सुजा तो मैंने भी वही नाटक कर दिया क्या तुमने उससे बचाने के लिए का सुबह नो बुजे तक उसका इंकाउंटर हो जाना चाहिए था क्या बच्चों जैसी बात कर रहे हो सब कुछ अच्छा होगा यही कह कर गया है वो कोई भी प्राब्लम नहीं होगी अब हम सब समाल लेंगे लेकिन तुम बीच मता न कहा था लेकिन अब मुझे खुद को बचाना मुश्किल हो रहा है ठीक है ठीक है तुम टेंशन मतलो मैं है निकलो बताता हूँ ए प्रेंश अब हम लोग क्या करेंगे तुम आजाओ ए लोकी चल गाड़ी चला चल चल जल्दी निकाल ना सर गाड़ी की चावी नहीं दिख रही है अरे क्या बोल रहा चीतर देखला मैंने चावी को हांक में नहीं लिया था सर गाड़ी में ही थी अरे गाड़ी की चावी नहीं मिल्दी तुम्हारे पास है क्या गई वो भी चली गई क्या बहुत बढ़िया क्या बढ़िया अरुन तुम्हारे और आजाद का इस समय वहां पे रहना एक एक मिट खत्रे से खानी नहीं है त्यान लखना हेलो हेलो ये रूख, और भाई का फोन है भाई फोटो देखा क्या? टिका भाई कौन है ये? ये जानने के जरुरत नहीं ये फोटो वाला अगर कहीं भी नजर आये तो मुझे कॉल करना अ फोन रखो एई है रभी हाँ भाई देखो उसके सामने बच्काना हरकते नहीं करना और हां उसके हाथ में गन भी है पुलिस वाला है क्या कहा ना तुम्हें कुछ भी जाने के जरूरत नहीं बहुत बड़ा मैटर है उससे मामा जी का भी संबंद है सावधानी से ठीक है भाई मैटली कॉल फॉर यू चेक हूँ सा डाड़ी हलो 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 पूर में कुछ प्रॉबलम में क्या हुआ सर कुछ नहीं कौन था पता नहीं बेटी कट हो गया वापस आए तब मैं रेसीव करूँगी हुआ हलो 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 कि कैसी है तुम आखिर में तुम्हें मुझे छोड़ गई ना उस दिन जब उस आदमी ने मेरी करदन पर चाह को रखका डराया था उस वक्त तुम्हें छोड़कर गए थे भूल गई क्या नहीं तुम्हें बचाने का और कोई रास्ता नहीं था जिसने तुम्हें घरदन पर चाह को रखका था उससे शूट करने के बाद मैं तुमसे वापस मिल ले आ था मस्टर मोहन तुम्हें कुछ समझा कर वापस ले जा रहे थे तो तुम कहना चाहते हो कि उमने मेरे लिए यह किया नहीं तुम्हारी गरदन पर उसने चाकू रखा था इसलिए मने उसे गोली नहीं मारी यह कहना चाहता था तो क्या तुमने यही से बताने के लिए मजह इस वक्तान किया है यही कहना होता तो पांच साल पहले कहतिया होता जैसे अपने प्यार का इजहर किया था यह सोचकर दूर हो गया कि तुम अपने पता जी की बताई हुई जिन्दगी जीओगे तुमने ये कैसे सोच लिया कि मैं अपनी जिन्दगी अपने डाट की मर्जी से जीऊंगी उस दिन तुम्हारे पिदा जी शर्त रख रहे थे तब तुम चुप क्यों थी चुप नहीं थी मैं बात ही नहीं करना चाहती थी एक रड़की का पिता होने के नाते उनके भी कुछ अर्मान है तो इसमें गलत क्या है बोस ये बात तुम क्यों नहीं समझ रहे हैं है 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 यही है यही है वो मुंबई वाला है रवी यह कहां कि तस्वीर है भाई रश्मी स्टेट के बाज़वाला फोन बूद है भाई मैं अभी आ रहा हूं है है काड़ी खुआ और चल्दी चाहिए तुम तो अप्पमी की जान बच नहीं है कि तुम्हें लगता है वो एक अच्छा आदमी है उसने कुछ नहीं किया है कि उनेगार को मारना जिस तरह मेरी ड्यूटी है उसी तरह बेगुना को बचाना भी मेरी ड्यूटी है अब तक तुमने अपनी लाइफ में जितने भी एंकाउंटर्स किये हैं वो सब एक्यूस थे लेकिन यह आजाद बुरा नहीं है यह तुम्हें कैसे पता पहले तो पता न कि नहीं कि उस लड़की के पिता ने कहा है कि मेरी प्यारी बेटी मेरी चोटी सी बेटी उसे उन चार कुंडों ने बार कर भेग दिया बड़ी बड़ी पढ़ाई कर रही है डॉक्टर अब्दुलकलाब जैसे बहुत बड़ा वेक्यानिक बनना है इंडिया के लिए रॉकेट बनाना है इस रो में जाना है आस्मान में जाना है वे सब बहुत कुछ कहा करती थी ती हुआ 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 है हुआ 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 ह मुझे माफ कर दो कर दो रुको मेरे साथ खेलो आउ रुको रुको पैसा देखते ही मेरा दिवाग राव हो गया ता साब मुझे माफ कर दो साथ मुझे माफ कर दो साथ तुमने जो गल्टी की है मौत ही उसकी सजा है वह तुम्हें कैसे चाहिए यह तुम्हें कर सकता हूं मैं तुम्हारे परिवार का मैं ख्याल रखूँगा तुम्हारी बेटी की मैं पढ़ाई करवाऊंगा हुम नमस्षिवाए कहा भाग रही हो मेरी दाड़ी ऐसे ही बढ़ती रहे और तुम्हारा पेट भरता रहे शुक्रिया जाँ ब्रहम राजा यसा आइलेंड का राजा है वो बहुत बड़ा शिवभ भागत खास राजनिती वाले बड़े बड़े लोगों का बेनाम रहने बला है राजा सिर्फ तामिलाडों ही नहीं दिली में भी इने इज़त देते हैं बड़े बड़े पुले साधिकारियों और एक्टर से उनकी पहचान है साहब के पास रहने वाले हजारों करोड की ब्लैक मनी पानी की बोट में तैर रही है ये बात उनकी नज़्दी की लोगों को भी नहीं पता गंगा साहब का भांजा है सिर्फ ये ही नहीं बोट में तेह रहा जितना पैसा है उसके सारे जिम्यदारी गंगा पर ही है वो हमेशा बॉस की तरह भीड से घीरा रहता है साहब का बेटा नाम सचिंदर राजा एलियस सचिंद कोईंबचूर इंजिनिरिंग कॉलेज बे पढ़ रहा है करन का कवच कुंडल में था वैसे ही साहब की जान उसके इस बेटे में है वो अपने बेटे को कभी घुसे से नहीं देखते हैं हमेशा प्यार करते हैं उसे खुश रखते हैं चाहे कितने भी लोग उनके साथ रहें और वो हमेशा भरोस अपनी गन पर ही करते हैं घटना होने के पहले दिन मेरे बेटी रात भर बिना सोई स्कूल के कॉम्पिटिशन के लिए एक रॉकेट बना रही थी बेटी रात के दो बज रहे हैं सो यह अभी तक क्या एक सेल मिलता तो मेरा काम खत्म हो जाता हूं एक मिनट मैं अभी लाया अभी आता हूं अब जल्दी से सो जाना ठीक है अभी हो जाएगा दूसरे दिन मैं सुबर चल्दी ही काम करने के लिए दुकान पर चला गया मेरी बेटी सुबाहट वज़े स्कूल चले की सामने वाली दीदी उससे कह रही थी मंजुला बेटी खाना दुखा कर जाओ नहीं आंटी स्कूल के लिए देर हो रही है उस दिन जादा बेड़ नहीं होने की वज़े से मैं दुकान बंद करके जल्दी घर चला गया मंजुला मंजुला स्कूल से बेटी वापस घर नहीं आई तो सोचकर मेरा दिल घबराने लगा था दीदी मेरी बेटी तुम्हारे घर आई है क्या नहीं आई भया चान पहचान वालों के घर और सभी रिशदारों के घर मैंने ठूंडा था उसे इतना घबराय वे क्यों कुछ नहीं आखिर में मैं उस स्कूल में गया जहां वो पढ़ती थी वाच मैं क्या हुआ भोलो सारे बच्चे तो निकल गए मंजुला अभी तक स्कूल से घर नहीं आय थी तो इसलिए उसे घर ले जाने के लिए आया हूं क्या का बेटी अभी तक नहीं पहुची लेकिन यहां से तो सारे बच्चे जा चुके हैं तो पहर में मेरी बेटी स्कूल से घर चली गए यह सुनकर मैं दिल घब रहा रहा था और मुझे कुछ नहीं सोच रहा था यह बगवान यह क्या हो गया अरे बीटा चल कर तो देख मंजुला को क्या हो गया है मेरी बेटी यह बड़े मेरी बेटी क्या हो गया बैटा मेरी बैटी मेरी बैटी यह तुझे क्या हो गया मेरी बैटी तो ही मेरी हिमती अब मैं किसके सारे जीऊँगा पेरे बैटी मंचुला के जाने के बाद मैं घर में ही पड़ा रहता था एक दिन मांचुला के साथ बढ़ने वाली लड़की उसका सर्टिफिकेट देकर मुझे हिम्मत देकर चली गई ये मांचुला के सर्टिफिकेट है आप अपना खयार रखेगा मुझे हिम्मत देने वाली उन लड़कियों को देखकर मुझे कुछ समझ में आया गटना वाले दिन सचेन और उसके फ्रेंट्स कार को तेजी से बगा के लिए जा रही थे उसकी कार का पीछा करके उसे धीरे धीरे चलने के लिए कहने वाला था लेकिन वो कार को तेजी से बगाता रहा उस कार से एक रीबन उड़कर मेरे पास आकर गिरा मैंने उसे उठा लिया बच्चों की चोटी में बांधे वाले रीबन को देखकर मुझे याद आया मरी हुई मेरी मंजुला बेटी की चोटी में एक ही रीबन बना था हो सकता है ये मंजुला का रीबन था उस दिन तेज जाती कार में क्या मंजुला थी उसने इशारे से मुझे खबर दी थी क्या ये सूच सूच कर मेरा सिर्फ भटने लगा था मैंने उस गार को वापस देखा तो वो कार जो है साहब के बंगले के पास थी दो दिन के बाद एक दिन सुभा वो कार बंगले से बाहर निकली के बंगले मुझे हुषे मुझे बेटी माचुला जो कुछ हुआ वो सच बताने के लिए मैं पॉलिस टेशन गया वहां वो लोग मेरी बेटी के काति लोगों छोड़कर किसी ब्याहरी लड़के को पकड़कर उठा ले आए कुनेगारों को बचाने के लिए वो एक बेचारे की मली देने के लिए उसे उठा कर ले आये थे क्या लोग है अभी वो चारों कहा है नहीं जानता बस इतना जानता हूं कोई चन्नी में है कानून के सामने बिना सबूत के उन्हे गुनेगार कैसे साबित करोगे ये मुझ पच छोड़ दीजिए सार मैं उसके लिए आप से मिले नहीं आया हूँ प्रम राजा के बेटे के बारे में आगे बीजिना चानने वाले आदमी के लिए खत्रा हो सकता है मैं ये अची तरह चानता हूँ मैं तो अपनी जिन्दी की जी चुका हूँ लेकिन गुनेगारों को और जीने नहीं दूगा सर बस यही मेरी चाहत है आप फिर से पुछताच कीजिए अगर वो प्यारी लड़का सच में गुनेगार है तो आप उसे कोली मार दीजिए कल मेरी बेटी मरी थी और आज वो बेचारा लड़का आपके हाथों मारा जाएगा इन दोनों में कोई भी फर्क नहीं है सर भाई वो खड़ा है वह यह बोस मैं बस दस मिनट में आ जाओंगा मुझे कुछ जरूरी काम है बापा दुनिया भर का काम पड़ा है और तुछ सुबह से बस घूम रहा है भाई की शादी है तुझे ज़रा बें जिम्यदारी का एसास नहीं है क्या चला जा इक नहीं तो है उस बूर के अंडर फोन कर राहा है अबाब अमें आनी अन्य आनी बाला हूं हुआ है पहुआ है हुआ हुआ है अटो मेंडम अटो सर अटो चाहिए सर अटो चाहिए क्या सर सर कहा जाएंगे सर कोटी वाकम सर टैक्सी में जाएंगे तो एक हजार लगेगा मेरे साथ चलिए पांसों में छोड़ दूगा आपको आईए पैसों की कोई चीनता नहीं है बस यह बताओ किती देर में सर मैं वी उसी यह एक हम, मिल्जाए लगा, आई… एक मिलए, एक मिलए, रुप्वो, रुप्वो… रुप्वो, रुप्वो… कर दो, रुप्वो, रुप्विट, रुप्वो… एक मिल एक संचे ज Dazuन् भी होड़ी पांसों की जाए, परुप्वो… वो शेवाद। वो शेवाद। अरे पागल हो क्या अरे इसकी भाई खटाओ देखो वो जा रहा है अरे उसका पीछा करो जाओ उससे पकड़ो जाओ जाओ अरे मुल का है अरे मामा जी मैं बस आपको फोन कर नहीं वाला था नमस्ति वाई दिल्ली में सोचा हुआ काम हो जाता है लेकिन गाउं में जो सोचा वो काम क्यों नहीं हुआ लेकिन उसने उस ब्यहारी लड़के को कहां चुपा कर रखा है पता नहीं अभी वो मुंबई वाला कहा है वो एक लोकल लड़के के साथ कहीं जा रहा है और उसने इस टीडी बूथ से केसी दिल्ली के नमबर पर कॉल किया था उसने बूथ वाले से कहा कि दिल्ली से एक फैक्स आएगा उसे लेकर रखना वो दिल्ली वाला नमबर मुझे जल्दी भेजाओ ठीक है मामा जी मैं अभी भेजता हूं फैक्स कि दुकान पर अभी कौ सर वो दिल्ली का नमबर प्यम आफिस में काम करने वाले लोगों की गेस्ट हाउस का नमबर है सर अब भाई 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 सुनो सुनो चाय चाहिए कि कौफी चाहिए कि कुछ नहीं चाहिए यहां वो ब्रहम राज रमनात के रहने वाले हैं वो करोड़ पती उनका बंगला है उनका एड्रस मिल सकता है देखो भाई मुझे नहीं पता बड़ा बंगला है एड्रस तो नहीं पता है यहाँ आस-पास पाक्न किलो मेजर में सारे बड़े बंगले यह बहिए है लोगों को लागों है कौन बोल रहा है आप जाए वहां से दो बंगले छोड़कर वह बंगला जिसे आप ढूड़ रहे हैं सर सर आप कौन है आप मुझे कैसे जानते है जानता हूं अठारा गंटों से जानता हूं कल आप चर्च आये थे और वहां एड्रेस का कार्ड भूल गए ये भी अच्छा ही हुआ उस घर से बाहर आने तक आप मेरी नजरों में रहोगे और हां भी जो मैंने एड्रेस आपको बताया वहां पर चाह लड़के अपनी गलती का अहसास की विना वहां पर आराम से रह रहे हैं अब जो करना है वो करो मन का गुस्सा चहरे पर नहीं देखना चाहिए मिस्टर बार्ण मैं बिल्कुल भी गुस्सा नहीं हूं सर बलकि मेराज दिन ही खराब है सुबह से कुछ ना कुछ गडबड ही हो रही है बस कहते हनुमान जी को अपनी शक्ती पता नहीं थी तुमने भी आज वैसे ही मेरी मं थैंक्स अब क्या मैं जा सकता हूं यस तुमार बाई की शादी है ना मुबारक के ना बोल दूगा सर चलता हूं हुआ मिस्टर बोस एनी अधर हेल्प यस मिस्टर आप ओके शुर्ण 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 दिख रहा आ गया तु क्या बार बार हन्वा जाता है आजा सर नमस्टर सर नमस्ते सर लड़के का पर उपर सर सर ने फोन किया था कि वखिल सा वाएंगे उनका है आई आई सर तो कॉंसा फ्लोर है फॉर्स फ्लोर पे सर साथीश नायर आगिया यहार तो अब मैं तुम लोगों से ओक्टूबर 29 को जिसके बारे में सिर्फ तुम चार लोगी जानते हो उस घटना के बारे में कुछ सवाल पूछूगा और तुम उस घटना के बारे में मुझे सब कुछ सच-सच बताओगे तो काम आसान हो जाएगा तो फिर हम शुरू करें एक सेगंड सुनो मुझे पर ध्यान दो जरा उस घटना के बारे में अगर तुम मुझे अच्छी तरह से बताओगे तो हम लोग तुमारी कुछ मदद कर सकते हैं लेकिन अगर तुमने सच छुपाया तो दिल्ली के निर्भया केस के बारे में जानते हो ना जेल नहीं होगी डारेक्ट फांसी होगी सर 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 एक बात ध्यान से सुनो हम लोग तुमें बचाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं इसलिए सवाल का सही जवाब दो सर उस दिन हम सब एक ही गाड़ी में पूरे गाउं में घुम रहे थे उस दिन मतलब किस दिन सर अक्टूबर 29 को तुम लोग वहां से गुजरते उस रास्ते से गए थे या फिर वो उस रास्ते से जाएगी यह सोचके उदर से गए थे हम जानबूज कर गय थे हम मेंसे वो लड़की पसंद आ गई थे अरे याँ तक है कि असी बाते कर रहा ढूडा रही हो किता हम वही जाराये तुमको छोड़ देंगे-आँ मैं मैं चली जाओंगी भालीया मैं चली जाओंगी अरे तुम्हारे हट में प्रोजेक्ट है वह तूट जाएगा आजओ बैट जाओ बैट जाओ अरे आय जाओ भल साट का थैड कि हे कि कर दो कर दो कर दो बहिया मेरी पिताजी जा रहे है गाड़ी रोकी ना मैं उनके साथ चली जाओंगी क्या कर देखके नहीं चलाते कर दो कर दो उताज। कर दो जाएंगी जया कर दो क्या कर दो हुआ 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 अग्या लगा अपड़ा। हुआ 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 दरदो रावेरी छोड़ दो छोड़ दो अजी ताजी बच्छो अजी विद्धाजी! विद्धाजी! वो लड़की मर्गई यार! क्या हो रहा है तो? परे चल कर जाए यार! वो मर्गई! परे में मजाग ने कर रहा हो तो! यह देख! ओ गॉद्ध! ओ गॉद्ध! ओ गॉद्ध! भाई औअ यह देम्हार है , जा दो क्या करेंगे। अब खांसही तुभ्यूच फांट अब अब हम लग तुद्ध। तुद्धृ गळबड के यार! यह तो गणपद उसने घुडबड उब हैओ इश्य. चलो अधने बैठके हाँ रहे तो व्र। यार आए यार यार वे यार यार जाजय हो नहीं और भेंगे जाने हैं नहीं नहीं बाडी को समंदर में फैकने से पहले उसकी बाडी को कहीं और लिकर गए थे क्या नहीं सर और इसके बारे में तुमने किसी और से किसी भी तरह के कोई मदद मांगी थी क्या नहीं सर अच्छी तरह से सोच समझ के बताओ घबराने की जरुत नहीं है नहीं सर नहीं सर आप लगोंने उसका वीडियो बनाया था नहीं सर उस दिन तुम चारों ने जो ड्रेस पहने थी वो कहां है अंदर सर हमने चुपा कर रखा है तो सबसे पहले उसे जला दो हां जो गल पाइर बनाओ तो उसकी वज़े तुम लोग बिल्कुल चिंता मत करो ठीक है जैस एंजॉआइए सर चारों लड़कों से अच्छी तरह से पुष्टाश कर लिए उनके जरीए कोई भी ख़वर अब तक बाहर नहीं गई है और उन लोगोंने को वीडियो भी नहीं लिया आप टेंशन मत लिजी मैं समाल लूँगा ठीक है ओम नमस्षिवाए सर्कुल गाड़ी आ रही है सर को ब्लैक जीट दिखाए दे रही है सर्कुल यह दो हमारे सर है सर आप हमें यहां चोड़का चले गए थे सर यहां पीने को पानी भी नहीं है आप कहां चले गए यह में हुआ है फजरे अन्यक्ता प्रूसे नहां? सै? प्षूूू। प्षूू। प्षूू। प्षू। प्षू Кuating जौन व्षूू Hey, what's up? पीछे जैकेट और कैट पड़ी हुए पहनलो पहनलो नीचे शुप जाओ भगवान पर वरोसा करते हो नो तो बरोसा रखो हाँ हाँ ठीक है जल्दी आजाएगा भाया फैक्स है हाँ हाँ ले लो रभी भाई फैक्स हागे है आजाओ इसे जो भाई गड़ी हुआ यह उतक है वह प्याओ पाई प्याओ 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 नहीं आज़े जाएगा यह जीए जो आज़े आज़े आज़ो उस लड़के को चिननई हाई कोट में सरेंडर करने के लिए और्डर डरेक्ट प्राइम निस्टर ओफिस से आया है इस और्डर को माफी नामा का पेटीशन कर सकते हैं खास कर उस लड़के और बिरला बोस को हाई सेगरडी देने के लिए कहा गया है अभी तक ये फैक्स तामिलाडू के सारे पुलिस स्टेशन में गया होगा हमें उन दोनों को जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी पकड़ना होगा हमेरे पास टाइम नहीं है सावधानी से डील करनी होगी नहीं तो दिल्ली में अपना नाम खराब हो जाएगा हालो मैंने फाक्स पेश दिया है मेरा काम पूरा होगया थैंक्स तुमने पढ़कर देखा है क्या नहीं फैक्स उनके हाथ में चला गया तुम्हें काम करो आजाद को लेकर मदूराय के किसी भी कोट में चले जाओ और वहां पहुचते ही सबसे पहले मुझे कॉल करना बागी सब मैं संभाल लूँगी आठेक है फैक्स के दुकान पर पचास लोग खड़े हैं गाओं में मुझे कितने लोग ढूंड रहे हैं मुझे पता नहीं इन सब को पार करके आइलेंड से बहार निकलना मेरे राजाद के लिए है इस नौट इजी तो मेरे लिए आखरी मदद कर सकती हो क्या मैं तली यह देखो अगर मुझे कुछ हो जाए तो मेरे माँ से कहना मैं उस से बहुत प्यार करता हूँ I love her, please take care of her, you too I love her, you too चल रहा है सर, सब मेरा पीछा कर रहे हैं, बारने के लिए तड़प रहे हैं, आखिर बेने इसी कौन सी गलती किया है, अपने बेटे को अच्छे से पढ़ा सकूँ, इसलिए यहां काम करने आया था सर मैं, भागना, पीछा करना, गन, बुलेट्स, यह सब मेरे लिए कुछ न अच्के भागने में बहुत फर्क होगा है सर, जरा आप भी सोच कर देखे, जब मेरे बेटे को यह विश्वास होकी, उसके पिता जिने रेप और मॉर्डर किया, तो वो मेरे बारे में क्या सोचेगा सर, मेरे बेटे की नजर पे मेरी क्या इससत रह जाएगी सर, मैं नहीं से पाओंगा सर, अपनी आखोसी यह सब नहीं देख पाओंगा, मुझे खत्म कर दीजे, इसके सिवा और कोई रास्ता नहीं है, बस एक प्रार्तना है अपसे, कि मेरे बेटे से, यह कहिएगा कि उसका भाब अच्छा इंसान था, बहुत महर्बानियों की साथ, हुआ हुआ है है पाओ जाए हुआ है, आपकट अब हुआ हो, आप नहीं और दो हुआ है, हटो हटो बीच में क्यों आजाते हो, तुम लोग है, कोई काम करने नहीं देते हो मुझे अरे हट जाओ तुम चिंता मत कर जाओ मैं बोल रहा हूं एक वोट से जीतने वाला सब्सक्राइब करने के लिए मैं उसके साथ थोड़ा सा वक्त बिताने के लिए मैं उसे बीच पर ले गया था करने के लिए था तब आपर एक गाड़ी आ गई अधिक पुलिस की गाड़ी थी तिअ पुलिस फार कोर्के को एंड कांटर करने के लिए वहां पर लाए तो बाइक को वहीं चोड़कर आगया बाइक कहा गई अरे दादा उसी बाइक में तो बैटकर में यहाँ पर आए इस पीकर आउन करके इसके कान पर लगा वरून वेला बहुत बोला बात कर आज बोलिए सर चोटी से मदद कर सकते हो क्या आपने मेरी इतनी हल्प किया मैं आपकी मदद नहीं करूँगा क्या बोली ना सर बोली ना क्या बात है आदे गंठी के बाद में हार्वा पार करके वेट करूँगा कि यह प्रोट करने शच्छा अच्छा सुन को बोलना कि एक्प्लेट चिकन लेकर आ पास्ट बटर चिकन बोल किए जल्दी लगाने को बोल जल्दी तरना तरना पार्थ सेकुरिटी! सेकुरिटी! सेकुरिटी? सेक्यू… से... सेकुरिटी? अर्वेन नासेर कहां गया यार तुम लोग अरे यार कहां हो तुम सब अमार नासेर अर्वेन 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 ट्रवें अर्वेन झाल झाल हरे ओ मुम्माई वाले कहां वो बली का बक्रा गास्चा ने गया जंगल में और उसे माँ कोई परिशानी ना हो इसलिए मैंने सारी लोंबडियों को यहां यहां इकठा कर लिया ताकि वो आराम से चड़ सके और लोंबडियों उसका बाल भी बाका नंगर पाएं जाओ गाड़ी के अंदर जाकर देखो अब चुप चाप बता दे कि उसे कहां छुपा कर रखा है यहां पर कितने लोग है देख रहा है ना तुझे यहां सब मंबई जिन्दा जाना है यह नहीं जाना है जो अकेले डिटकर खड़ा रहता है वो दुनिया में सर्व शक्तिमान है बुद्ध ने ऐसा कहा है अगर यकीन नहों तो आजओ यह वाद्धू बाते कर रहा है और तुम दों चुप चाप देख रहा है जाओ बारो उसे है यह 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 सुनो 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 मैं तुमसे दोस्त की तरह पूछ रहा हूं सीधे सीधे बता दो वो बिहारी लड़का कहा है किसी वी वक्त यहां मेरे मामाजी आ सकते हैं और वो जब आएंगे तो कितनी जाने जाएंगी यह कोई नहीं जानता मैं भी नहीं हरे भाई इसलिए बता दो वो कहा है प्लीज फैक्स के दुकान को तुम लोगों ने ढूंड लिया जिसने मेरी मदद की उसे थोड़ी छोड़ो गए पुलीज की बुद्धी है ना इसलिए छोटा सा सूचा था तुम्हारे दमाग के हिसाब से वरुन को कॉल करके कोवड़ियों की तरह चल कर आ गये अब तक मेरा आदमी एकदम शांती से और खुशी से ब्रिज पार कर गया होगा अब जोड़ने की जरूरत नीए रहा है अरे बाई जानते हो मैं कौन हूं एक वोट्स जीतने वाला कांसलर पटाका मुत्तु जाना मद बॉल हमें अमारा काम करने दे अरे बाई क्या चाहिए हम पहले ही बहुत देरी से चल रहे है अरे बस में कोई नहीं है अब जान दे बाइं अच्छ रहना हई आट रहला है जाने जाने भाई बस में कोई नहीं है अच्छी म्हारो स्थिस गुजार्श नेरे डिलास कि सब्सक्राइब यह कि ए रख करो भाई तुम चिंता मत करो मदुरही कोट के गेट के पास तुम्हें छोड़ने के बाद ही हम लोग जाएंगे हम है ना साथ में हिम्मत रखो बेटा हिम्मत रखो अगर उसे हिफाज़त से मदरे भेज़ दोगे तो हम उसे ढूंड नहीं पाएंगे हमारे कितने ही लोग उसे कोट के अंदर मारने के लिए तयार खड़े हमां वो कैसे सरेंडर करेगा सर बचा लीजे थे आंदर मैं कुछ भी ने जानता सर शादी के वहOWN में दोले के वेश पर जा रहो हूँ है और आसथा साथयाज काँ अभी तुम भाई अभी कोट के बाहार है अब मेरी बात ध्यान से चुरू कोट के अंदर घुशने से पहले उसे मारना होगा उसके शरीर में कम से कम तीस बार वार करना आकर मैं देखूंगा उसका सिरकर तर से अलग कर दिया तो उसके अलग से 50,000 दोंगा ठीक है वीडि हुँ हुँ है चल गन निकाल कि वाकई जिगर वाले हो जरा भी डर नहीं लगता है ए गंगा हमारे लड़के जब उस बाहरे लड़के को मारने का वीडियो शूट करेंगे तो इस मुंबई वाले को दिखाना जरूर उस वक्त देखूंगा यह क्या से खड़ा होता है तुम्ह लेकिन उसके बाद सेंटिमेंट और पाप के बारे में सोचने लगा वही बात मुझे यहां ले आई वक्त पे पता चल जाता है नमस्षिवाय अभी तक तेरा कुछ भी नहीं बिगड़ा है मैं जो तुसे पूछ रहा हूं सवाल का सिर्फ जवाब दे दे तुझे पूरी हि ज्यादा सोचो मत कल केस परसे शुरू होगा आकर में कातिल का नाम बताएंगे और उसके बाद वो नाम कोई नहीं बोलेगा वो नाम आपी का खून है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 ह तुझ सुख तुझ सब तुझ सन्षेट तुझ सुख तुझ sुख तुझ जो फोफ नह जुझ जो भी जुझ ईवाई जल्दी चेन नहीं फोन करो कौन है कौन है मेरे घर में यह कौन है बगल में कोई नहीं क्या सिक्यारिटी मेरे बच्चे को कुछ मत करना हुमेश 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 टू है तुझे क्या हो गया है तू वहां कैसे आ गया है हुमेश हुमेश है एक लोता बारिस है उससे कुछ मत करना हुमेश लुक जा उमेश लुक जा हुमेश हुमेश लुक जा हुमेश अचाने fingertips, माम कर दो रफनों, माम कर दो बच्चानें तूप जो हुमेश हुमेश अचाने इंपलान कर खम की जा कर दो तूब पालादे माज्जा कर दो इस आध्या जा मेरनने लुक जा उक आप प्लीक. टि ambar, अक्यार बचने प्लीड़्ेटी देख मेरा बारिस है वो उसे कुछ मत कर उसे जला कर राख मत कर दे अरे भगवान के लिए छोड़े उसे उमेश छोड़े उसे ले चो चोड़े उसे मेरा बीकार पिड्ता कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल हलो हाँ भाई कब क्या बात कर रहा है भाई बड़े साब ने सुसाइड कर लिया है क्या बोल रहा हूं भाई अभी फोन आया था भाई वह आ गया क्या करें पांच लात मिलेगा भाई सोच के रहो जान से मार दो इसे मार दो मार दो जगदी मार ओ इसे मार कर हैं पैसा किस से लेंगे चलने का लिहां से अच्छा कि रामेश्वरम से आ रहा हूं सर मेरा दाम आजाद है जल बैट टाइम देख रहे हैं आप कितना लेट हो गया चलिए तकदीर अच्छी है इसकी अच्छा झाल झाल मेरी बच्ची मेरे देवाब कर दिया सेर एक मिनिट सर आप से एक सवाल है सर आप इन चारों पर पेट्रोल डाल कर इने जलाने की कोशिश कर रहे थे फिर आपने इने छोड़ दिया ऐसा क्यों सर उन लोगों को जला कर आप लोगों के सावालों के जबाब दूं क्या क्यों मारे नहीं, मतलब मारने वाली बात आप लोगों के लिए आम हो गई है न खून का बदला खून, कतल का बदला कतल, ये फैसला सही नहीं है यहां जड़ी ही खराब है तो, टालियों को तोड़ने से क्या होगा थर्ड वर्ड वार से पहले ही शुरू हो चुका है लेकिन वो पास में ही होगा, क्यों? आप ही के घर के अंदर होगा यहां क्या हो रहा है यार? क्या हो रहा है? 24 साल का लड़का 6 साल की लड़की का ट्रेप कर देता है जमानल से बाहर आकर बुड़ी मा को मार रहा है बहुत से लोगों के रहने वाले फ्लैट में बेचारी कान से नहीं सुन पाने वाली 11 साल की लड़की को 17 लोग मिलकर उसकी इज़त लोटकर उसे बरबाद कर देते है उनमे से 4 लोगों की उम्र 60 सालों से भी ज़ादा होगी क्या इस धर्ती पे मान मर्यादा इंसानियत नहीं है क्या 17 साल के लड़के की गलती एक 70 साल का बुड़ा आदमी कर रहा है ये गलती क्यों हो रही है ये आप लोग ही ढूड़ो क्यों हो रहा है ये जानो एक बाप अपनी बच्ची को प्यार से बढ़ा करता है और इन जैसे लोग उसका रेप करके उसे माह डालते है आप लोग तो खुद कानोन बनाते हैं उस पर ध्यान दीजिए उसकी जगा आप लोग मुझसे ये पूछने चले आए कि इन्हें क्यों नहीं मारा इन्होंने जो किया वो इनकी गलती नहीं है माबापका करतव्य होता है अपने बच्चों को संसकार देना इस तरह खुली छूट देना नहीं होता उसका यह असर होता है आज ये बच्चे चा को गर्दन पर रख देते हैं मर्द और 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 ऑरतों की गंदी गंदी बाते करते हैं बच्चा पैदा होने वाली बातों को रिकॉर्ड करके सारी दुनिया में दिखा देते हैं। रे नाई तीन साल के बच्चे सेलफोन में देखते रहते हैं। माबाप उन पर ध्यान ना देकर बस अपने काम काज में लगे रहते हैं। और वही बच्चे जब बड़े होते हैं तो वो उनके मन में बसी हुई हर इच्छा को दूसरों पर उप्योग करते हैं। इसके लिए हम किसे गलत कह सकते हैं। किसे मारने के लिए कह रहे हो। मैं चलता हूँ। दुश्मन को मारने से दुश्मनी खत्म नहीं होती। दुश्मनी हर एक कतल के बाद बढ़ती ही जाती है। ये सबक मैंने आज सीखा। किसी को गोली मारना के इतना आसान होता है और किसी को बचाना के इतना मुश्किल होता है। ये आज मझे समझ में आया। बहुत अच्छा दुए है। मत करो से। खुद को छुपा कर रखने वाले चार लड़कों के बारे में दुनिया को बता कर पाकी सब कानून समहा लेगा उमेश को ऐसा भरोसा था। वो भरोसा मुझे क्यों नहीं था। कानून पढ़ने वाला में कानून पर भरोसा क्यों नहीं कर पाया। हे ये लो कपड़े कपड़ों का बैग मिलाकर छे बैग रख दिया है स्टेशन पर प्लेटफॉर्म नमर एक पर पुलिस बूत होगा वहीं पर रुपना मेरा इंतजार करना मैं पीछे से आ रहा हूँ भाई ये लड़का यहां पर ने आए जरा सम्हाल कर ले जाना ठीक है जाओ मैंने काना जाओ लाओ तक पहुंचने के लिए जो पैसा चाहिए वह तो मारी जेब में रखावाए बच्चे तो अपने बेटे के लिए कुछ ले जाना है एक बात और अगर कभी तुम्हारा वरोसा टूटे तो इसे खोल कर देखना